हेलो प्यारे बच्चों, कैसे हो आप सब? आप सभी का स्वागत है यहाँ पीडब्ल्यू पे। मैं आपका टीचर, आपका दोस्त, आपके फिजिक्स का नीट का हम सफर जगजोत सर आप लोगों के सामने फिर से हाजिर होता हूँ यहाँ पे लेक्चर नंबर टू लेके यकीन 5.0 में सिंपल हार्मोनिक मोशन, बहुत ही इंपॉर्टेंट, बहुत ही अमेजिंग और बहुत ही इंटरेस्टिंग टॉपिक लेके। सो स्टूडेंट्स, लास्ट लेक्चर में हम लोगों ने बहुत अमेजिंग चर्चाएँ की थी, राइट? याद है क्या अमेजिंग चर्चा की थी हम लोगों ने? हम लोगों ने ग्राफ के बारे में डिस्कशन किया था, हम लोगों ने डिस्कशन किया था सिंपल हार्मोनिक मोशन के बारे में। हमने देखा था भैया बहुत सारे मोशंस ऐसे हैं जो पीरियोडिक हैं, जो एक समय के साथ अपने आप को रिपीट करते हैं। हम उन फंक्शंस को पीरियोडिक फंक्शंस कहते हैं और मोशंस को पीरियोडिक मोशंस कहते हैं, जो मोशन अपने आप को एक टाइम के बाद रिपीट करता है, ठीक है। फिर हम लोगों ने पढ़ा था पीरियोडिक मोशन में सर्कुलर मोशन भी आ सकता है। यूनिफॉर्म सर्कुलर मोशन तो हमेशा ही पीरियोडिक होगा क्योंकि वो अपने आप को एक पर्टिकुलर टाइम पीरियड के बाद रिपीट करेगा। हम लोगों ने डिस्कशन किया था इस पे अच्छे से, ठीक है। और हम लोगों ने क्या डिस्कशन किया था? हम लोगों ने डिस्कशन किया था कि कैसे पीरियोडिसिटी से आपका आ, एक पीरियोडिक मोशन में हम और किन किन मोशन को कंसीडर कर सकते हैं। हम लोगों ने देखा था, हम सिंपल हार्मोनिक मोशन के बारे में चर्चा की थी जहां पे ऑसिलेशंस होते थे, ठीक है ना। ऑसिलेशंस भी पीरियोडिक होते हैं, बट एक स्पेशल काइंड ऑफ ऑसिलेशंस हमने पढ़े थे जिनको हम सिंपल हार्मोनिक ऑसिलेशंस कहते थे, जिनको हम सिंपल हार्मोनिक मोशन कहते थे। याद होगा आप लोगों को, है ना। सो यस, इन सब चीजों पे हम लोगों ने चर्चा की थी लास्ट सेशन में। फिर हम लोगों ने देखा था सिंपल हार्मोनिक मोशन में हम पोजीशन को टाइम के साथ कैसे रिप्रेजेंट कर सकते हैं, position as a function of time हम किस तरीके से डाल सकते हैं, किस तरीके से रिप्रेजेंट करते हैं, ये हम लोगों ने देखा था, है ना। सो स्टूडेंट्स, यहीं से हम आज की चर्चा स्टार्ट करेंगे। एक बार मैं आप लोगों को रिकैप दे दूंगा कि हम लोगों ने किस तरीके के ग्राफ पढ़े थे। अगर आप लोगों को याद हो, हम लोगों ने लास्ट क्लास में थोड़े से साइन कोसाइन के ग्राफ पढ़े थे। हमने देखा था अगर हम साइन का फंक्शन प्लॉट करेंगे, फॉर एग्जांपल अगर मैं साइन का ग्राफ प्लॉट करता हूं, ठीक है ना, इस तरीके से हमने साइन का ग्राफ प्लॉट किया था और मैं मान लेता हूं मैं यहां से ए साइन ओमेगा टी इसको प्लॉट कर रहा हूं, ठीक है ना। यहाँ पे मैं यहाँ कोई ग्राफ बना रहा हूं ए साइन ओमेगा टी का, तो इसका जो एम्पलीट्यूड है वो ए तक जाएगा और यहाँ नीचे तक ये माइनस ए तक जाएगा, क्योंकि जो भी साइन ओमेगा से पहले, साइन से पहले मल्टीप्लाई होता है वही एम्पलीट्यूड बनता है। ग्राफ की जो शेप है वही साइन वाली होगी, इस तरीके से साइन वाली ग्राफ की शेप होगी। बस इसका एम्पलीट्यूड कहां से कहां तक जाएगा, ए से माइनस ए तक आपको यहां नजर आएगा। यहां आप ए तक जा रहे हो और नीचे माइनस ए तक जा रहे हो, ये हम लोग देख सकते हैं, है ना। ऊपर ए तक, नीचे माइनस ए तक हम लोग जा रहे हैं, ये हम देख सकते हैं। और यहाँ पे अब हम क्योंकि ओमेगा लिखा है तो ये हो जाएगा पाई बाय ओमेगा और इसका टाइम पीरियड हो जाएगा टू पाई बाय ओमेगा। इस तरीके का ग्राफ हम साइन का बना सकते हैं, है ना। और अगर हम कोसाइन के ग्राफ की बात करें तो भी आराम से इस तरीके का ही ग्राफ बनेगा। कॉस के ग्राफ में भी कुछ खास फर्क नहीं है।
अगर आप कॉस का ग्राफ बना रहे हो यहाँ पे तो भी वो इस तरीके से बनेगा। यहाँ अगर हम बनाए ए कॉस ओमेगा टी, इसका ग्राफ अगर यहाँ पे बनाते हैं विद रिस्पेक्ट टू टाइम, तो क्या होता है, क्या फर्क आता है, एक फेज डिफरेंस आ जाता है। अगर आप ध्यान से देखोगे तो ये ग्राफ कुछ इस तरीके से आपको नजर आता है, ठीक है ना। तो कॉस का ग्राफ भी कुछ इस तरीके से नजर आता है। ऐसा लगता है कि ये शिफ्टेड है। यहाँ पे भी आपका एम्पलीट्यूड ए है, ए से माइनस ए, क्योंकि कॉस के साथ जो मल्टीप्लीकेशन में है वो है ए, ठीक है। इस तरीके के ग्राफ हम लोगों ने डिस्कस किए थे। इनका जो टाइम पीरियड होता था वो हम लोगों ने डिस्कस किया था टू पाई बाय ओमेगा, ये इनका टाइम पीरियड होता था, ये हम लोगों ने डिस्कस किया था। This is the time period of the curve, ये हमारा टाइम पीरियड था। यहाँ पे ओमेगा मेरी एंगुलर वेलोसिटी थी, एंगुलर वेलोसिटी नहीं एंगुलर फ्रीक्वेंसी कहना चाहिए कायदे से हमें इसे, हम इसको बोल देते हैं angular frequency, not angular velocity, angular frequency कह सकते हैं इसको। तो ये मेरी एंगुलर फ्रीक्वेंसी है और अगर हम फ्रीक्वेंसी की बात करें हम इसको omega divided by two pi कहते हैं। ये मेरी फ्रीक्वेंसी होती है जो कि वन बाय टाइम पीरियड के इक्वल भी होती है, ठीक है। तो ये सब चीजें हम लोगों ने डिस्कस की थी। फिर हमने देखा था अगर कोई ऑब्जेक्ट, जैसे कि हम लोगों ने कल चर्चा की थी स्प्रिंग मास सिस्टम, वो ऑसिलेट करता है तो वो बिल्कुल ऐसी ही किसी इक्वेशन को फॉलो करता है, ठीक है ना। ये भी हम लोग डिस्कस करेंगे। ओके सो स्टूडेंट, हम लोगों ने जो लास्ट क्लास में स्टार्ट किया था वो था स्प्रिंग मास सिस्टम। मैंने स्प्रिंग मास सिस्टम आपको बताया था, एक मास स्प्रिंग से अटैच्ड है और वो ऑसिलेट कर रहा है, इधर से उधर ऑसिलेट कर रहा है, यही स्प्रिंग मास सिस्टम था। याद होगा आप लोगों को स्प्रिंग मास सिस्टम में हमने इस तरीके से एक सिस्टम कंसीडर किया था, ठीक है ना। यहाँ पे हमने एक सिस्टम कंसीडर किया था, यहाँ पे एक स्प्रिंग को एक मास से हमने अटैच कर दिया था। Let us से ये हमारा स्प्रिंग है, इसको हमने एक मास से अटैच कर दिया था और हम लोगों ने देखा था ये ऑसिलेट कर रहा है और इसका जो ऑसिलेशन है, अगर हम ध्यान से देखें, इसका जो ऑसिलेशन है वो x is equals to plus A और यहाँ से x is equals to minus A, इसके बीच में हो रहा है। x is equals to plus A से माइनस ए के बीच में हो रहा है और जिस पोजीशन के अबाउट ये ऑसिलेट कर रहा है इसको हम x is equals to zero कह देते थे, इसी को हम मीन कहते थे या फिर इक्विलिब्रियम पोजीशन कह सकते थे। मीन पोजीशन और इक्विलिब्रियम पोजीशन इसी को हम कहते थे, मीन और इक्विलिब्रियम पोजीशन इसी को हम लोग बोला करते थे। इसके अबाउट ऑसिलेशन है, टू एंड फ्रो मोशन है, ठीक है। फिर हम लोगों ने देखा था इसकी इक्वेशन हम लोगों ने बनाई थी, हमें पता है ये एसएचएम में होता है, ये सिंपल हार्मोनिक मोशन में होता है, क्योंकि यहाँ जो फोर्स है वो प्रोपोर्शनल टू माइनस एक्स है, क्योंकि इस केस में आप जानते हो जो हमारा फोर्स निकल के आता है, we know already कि हमें इसका फोर्स का इक्वेशन पता है, क्योंकि यहाँ पे जो हम फोर्स की इक्वेशन लिखते हैं वो होती है F is equals to, यहाँ पे फोर्स की इक्वेशन होती है F is equals to minus K X, यानी कि फोर्स प्रोपोर्शनल टू एक्स की पावर वन है। यहाँ पे हमारी एक्सेलरेशन की इक्वेशन बन जाती थी माइनस के बाई एम और एक्स, और हमने इसी के बाई एम को ओमेगा स्क्वायर माना था। और इसका जो जनरल सॉल्यूशन है फिर हम लोगों ने देखा था, यहाँ पे इस इक्वेशन को आप ऐसे भी लिख सकते हो, d square x by d t square, है ना। मैं रीराइट कर रहा हूँ इस इक्वेशन को, this is minus omega square, जिसका जनरल सॉल्यूशन हम लोगों ने देखा था। इस इक्वेशन का एक जनरल सॉल्यूशन होता है, वो होता है यहाँ पे x is equals to A sine omega t plus phi. ये हम लोगों ने इसका जनरल सॉल्यूशन देखा था, ये हमने लास्ट क्लास में डिस्कस किया था। यानी कि यहाँ पे जो मेरा पार्टिकल है वो एसएचएम में है, और एसएचएम में कोई भी ऑब्जेक्ट जब ऑसिलेट करता है तो उसकी पोजीशन वक्त के साथ बदलती है। पर कैसे बदलेगी? एक पीरियोडिक फंक्शन से। कैसे बदलेगी? एक पीरियोडिक फंक्शन से, क्योंकि उसकी पोजीशन एक टाइम के बाद अपने आप को रिपीट करती है। अगर पार्टिकल इधर है तो ये ऑसिलेट करके वापस इधर आएगा, वो इधर है तो थोड़ी देर बाद वापस इधर आएगा, यानी कि एक पोजीशन वो बार-बार लेगा, एक ही पोजीशन पे वो अलग-अलग समय पे आएगा। मतलब अभी है, थोड़ी देर बाद फिर वहाँ आ जाएगा, थोड़ी देर बाद फिर वहाँ आ जाएगा, तभी तो पीरियोडिक मोशन है। तो यानी कि यहाँ पे हमें कोई पीरियोडिक फंक्शन चाहिए था, वो हमने ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन चूज किया था साइन। हम कोसाइन भी चूज कर सकते हैं, इसका जनरल सॉल्यूशन ये भी लिख सकते हैं, या फिर इसके जनरल सॉल्यूशन में मैं साइन की जगह कॉस का भी इस्तेमाल कर सकता हूँ और ऐसे लिख सकता हूँ। तो इसकी जनरल इक्वेशन में साइन को भी इस्तेमाल किया जा सकता है, कॉस को भी इस्तेमाल किया जा सकता है, क्योंकि साइन कॉस में ज्यादा फर्क नहीं है, फर्क है तो बस एक फेज डिफरेंस का। तो आप इन तरीके से एक्स-, आप इसको एक्सप्रेस कर सकते हैं। क्यों हम टेन कॉट कोसेक सेक के टर्म्स में नहीं एक्सप्रेस कर सकते? क्योंकि वो ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शंस पीरियोडिक तो हैं पर उनका एम्पलीट्यूड इनफाइनाइट है, और सिंपल हार्मोनिक मोशन में आपका जो एम्पलीट्यूड है वो फाइनाइट होना चाहिए, इसलिए सिर्फ साइन और कॉस को प्रेफरेंस दी जाती है, बाकी ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन इनफाइनाइट एम्पलीट्यूड दे सकते हैं, इसलिए उनको हम नहीं कंसीडर करते। तो ये हमारा जनरल इक्वेशन हो गई। ये इक्वेशन अगर आप x की ये वैल्यू यहाँ डालेंगे तो ये इक्वेशन को सेटिस्फाई करेगा, है ना, इसलिए ये इसका जनरल सॉल्यूशन हम लोग यहाँ पे कंसीडर करते हैं। यहाँ पे हम लोगों ने देखा था ए क्या रिप्रेजेंट करता था, amplitude, omega t plus phi को हम कहते थे इसका फेज। यहाँ पे ये जो टोटल एंगल है, इसी टोटल एंगल को आप बोलते थे फेज, और जिसमें से भी आप फाई को बोलते थे इनिशियल फेज, यानी कि t is equals to zero पे, इनिशियल टाइम पे, है ना। इनिशियल फेज मतलब t is equals to zero डालने पर जो आपका एंगल बचेगा वो इनिशियल फेज कहलाता था। X का मतलब है displacement of the particle from equilibrium. X क्या यहाँ रिप्रेजेंट कर रहा है, displacement of particle from equilibrium. तो ये आपको बताएगा आप कितना डिस्प्लेस्ड हो इक्विलिब्रियम से, डिस्प्लेसमेंट ऑफ पार्टिकल, ठीक है ना, जिसका मास m है, ठीक है ना, पार्टिकल और ऑब्जेक्ट जो भी है, डिस्प्लेसमेंट ऑफ पार्टिकल, ठीक है ना, या फिर ऑब्जेक्ट फ्रॉम इक्विलिब्रियम।
फ्रॉम इक्विलिब्रियम से ये पार्टिकल कितना डिस्प्लेस्ड है, ये हमें x बता रहा है। यहाँ पे हम कितना आगे हैं, कितना पीछे हैं इक्विलिब्रियम से, वो हमें x बता रहा है। अगर हम राइट साइड है तो मेरा x की वैल्यू पॉजिटिव होगी, इक्विलिब्रियम के लेफ्ट साइड x की वैल्यू नेगेटिव होगी। ये हम याद रख सकते हैं, इक्विलिब्रियम के right side x positive, equilibrium के लेफ्ट साइड आपका x कैसा होता है, नेगेटिव होता है। मैक्सिमम डिस्प्लेसमेंट आपका एम्पलीट्यूड कहलाता था। ए क्या होता था, इसको हम एम्पलीट्यूड बोलते थे। This is maximum displacement of particle, ठीक है ना। एम्पलीट्यूड का मतलब क्या होता था, मैक्सिमम डिस्प्लेसमेंट ऑफ पार्टिकल, ये सबसे ज्यादा दूरी जो पार्टिकल ले सकता है फ्रॉम इक्विलिब्रियम, ठीक है ना। तो इक्विलिब्रियम से राइट साइड भी ये डिस्टेंस जा सकता है, इक्विलिब्रियम के लेफ्ट साइड भी ये ए डिस्टेंस आ सकता है, इक्विलिब्रियम के राइट साइड भी ये ए डिस्टेंस कवर कर सकता है, इक्विलिब्रियम के लेफ्ट साइड भी ये ए डिस्टेंस कवर कर सकता है। ये हमारा स्प्रिंग मास सिस्टम में हम लोगों ने अच्छे से देखा है ना, ये इंटरेस्टिंग, ठीक है ना, बहुत इंटरेस्टिंग है। यहाँ पे अब हम लोगों को धीरे-धीरे ये भी समझना पड़ेगा हर एक चीज का मतलब क्या है। मैं एक-एक करके सभी चीजों को एक्सप्लेन करूंगा यहाँ पे विद टाइम, सब कुछ समझ में आएगा कि यहाँ पे फाई का क्या मतलब है, इनिशियल फेज हमें क्या बताता है, ये सारी चीजें हम लोग डिस्कस करेंगे। एम्पलीट्यूड के बारे में मैंने सीखा ही है। एक चीज आप लोग और फील कर सकते हैं, पार्टिकल जब भी ऑसिलेट करता है तो मीन और इक्विलिब्रियम पोजीशन वो पोजीशन है जहां नेट फोर्स जीरो है, क्योंकि यहाँ नेट फोर्स क्या है, जीरो। यहाँ कोई स्प्रिंग फोर्स, कोई रिस्टोरिंग फोर्स नहीं लग रहा, कोई भी ऐसा फोर्स नहीं है जो रिस्टोरिंग फोर्स हो। बट जब पार्टिकल इक्विलिब्रियम से राइट साइड होता है, जैसे कि किसी भी लोकेशन पे राइट साइड है तो इस पे रिस्टोरिंग फोर्स टुवर्ड्स इक्विलिब्रियम लगता है, अगर लेफ्ट साइड है तो वो राइट साइड लगेगा, यानी कि restoring force is always towards equilibrium. तो आप यहाँ पे ये जरूर कह सकते हैं जो आपका रिस्टोरिंग फोर्स है वो हमेशा उसको इक्विलिब्रियम की तरफ ले जाता है। तो restoring force is always towards equilibrium, यानी कि एक फोर्स हमेशा, रिस्टोरिंग का मतलब यही है कि वो रिस्टोर करना चाहता है, उसको इक्विलिब्रियम की तरफ ले जाना चाहता है। तो restoring force is always towards equilibrium, ठीक है ना। अब अगर फोर्स इक्विलिब्रियम की तरफ है तो एक्सेलरेशन भी तो होगा ना, है ना। एक्सेलरेशन क्या होता है, फोर्स डिवाइडेड बाय मास होता है, तो इसी को हम एक्सेलरेशन कह रहे हैं, माइनस के बाई एम एक्स। तो एक्सेलरेशन भी टुवर्ड्स इक्विलिब्रियम है, तो आप रिस्टोरिंग फोर्स भी लिख सकते हो या फिर आप बोल सकते हो एक्सेलरेशन। रिस्टोरिंग फोर्स और एक्सेलरेशन दोनों ही इक्विलिब्रियम की तरह, दोनों ही इक्विलिब्रियम या मीन पोजीशन की तरफ लगते हैं। एक्सेलरेशन भी टुवर्ड्स the centre है, टुवर्ड्स the equilibrium है, और रिस्टोरिंग फोर्स भी है ना, ये भी इधर है और एक्सेलरेशन भी टुवर्ड्स the equilibrium position है।
आप जितनी दूर जाओगे उतना ज्यादा फोर्स बढ़ता जाएगा, जितनी दूर जाओगे उतना ज्यादा एक्सेलरेशन बढ़ता जाएगा। यानी कि यहाँ पे एक्सेलरेशन आप देख सकते हो इन लोकेशंस पे सबसे ज्यादा होगा, है ना। चलो डिस्कस करेंगे हम एक्सेलरेशन के बारे में भी, पर उससे पहले एक सवाल आप लोगों के लिए, आसान सा सवाल है, क्या ये हम इजीली बता सकते हैं? यहाँ पे बोल रहा था equation of a motion of a particle executing SHM is given by this d square x by d t square plus k x is equal to zero, the time period of the particle. अब आपको इसको अपनी इक्वेशन से कंपेयर करना है। अगर हम ध्यान से देखें, इस इक्वेशन को देखो, तो क्या हम इस इक्वेशन को d square x by d t square और उसको राइट साइड ले जा सकते हैं, क्या ये बन जाएगा माइनस के एक्स। आप कंपेयर करो हमारी जनरल इक्वेशन क्या थी, अगर हम जनरल इक्वेशन से इसको कंपेयर करें तो जनरल इक्वेशन में हमने पढ़ा था d square x by d t square किसके बराबर होना चाहिए, माइनस ओमेगा स्क्वायर एक्स के। तो यहाँ पे अगर आप कंपेयर करोगे तो ओमेगा मेरा रूट के आ जाएगा, ओमेगा स्क्वायर के आ जाएगा, तो ओमेगा मेरा रूट के आ जाएगा, और यानी कि जो मेरा टाइम पीरियड होता है वो टू पाई बाय ओमेगा होता है। तो यहाँ पे जो मेरा टाइम पीरियड आ जाएगा टू पाई बाय रूट के आ जाएगा, यानी कि इस केस में जो मेरा टाइम पीरियड है वो टू पाई बाय रूट के है। ठीक है, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा अगर हम ध्यान से देखेंगे, फर्स्ट ऑप्शन, यहाँ पे आप देख सकते हो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर वन। ऐसे ही यहाँ पे एक इक्वेशन है, आप इसको चेक करें, इस इक्वेशन को आप जानते हैं, अब तो समझते हैं। The equation of motion of a particle executing SHM where letters have their usual meaning. इनमें से कौन सी इक्वेशन आपको ठीक लग रही है, इनमें से कौन सी इक्वेशन आपको करेक्ट लग रही है? तो हमारे केस में हमने पढ़ी थी ये इक्वेशन हमारी एसएचएम की होती है। अब आप ये सोचोगे सर पिछले क्वेश्चन में एम तो था नहीं, यानी कि हो सकता है मास वन हो, हो सकता है मास वन के जी हो, इसलिए इस इक्वेशन में आपको नजर ना आ रहा हो, बट एसएचएम की इक्वेशन यही है, ठीक है ना। यानी कि हमारी इस इक्वेशन की अगर हम बात करें, ये हमारी एग्जैक्ट इक्वेशन होती है जो हमने एसएचएम में पढ़ी थी, क्योंकि हमने फोर्स का फॉर्मूला पढ़ा था F is equals to minus K X, force को लिखते हो ये, इसको लिख सकते हो माइनस के एक्स, और फिर आप एक्सेलरेशन को लिख सकते हो माइनस के बाई एम एक्स, और फिर एक्सेलरेशन को लिख सकते हो d square x by d t square, याद है, इसको लिख सकते हो d x square, d square x by d t square is minus K by M x, ठीक है ना। यही तो इक्वेशन है हमारी, तो आप देख सकते हो यही एसएचएम की जनरल इक्वेशन है। पीछे जो क्वेश्चन था आप इससे कंफ्यूज मत होना कि सर यहाँ एम मिसिंग है, वो इक्वेशन इसने खुद दी है, यानी कि यहाँ पे के बाई एम की जगह एम को दिखाया नहीं, हो सकता है मास वन के जी हो, ठीक है ना, हो सकता है यहाँ पे मास वन के जी हो, इसलिए उसने नहीं दिखाया। इसमें हमारा टाइम पीरियड ये आया है, बट इन जनरल हमारा टाइम पीरियड क्या आता है, वैसे हम जानते हैं अगर यहाँ से मैं टाइम पीरियड निकालूँगा तो कितना आएगा, टू पाई बाय ओमेगा, और यहाँ पे हम ओमेगा की जगह क्या डाल सकते हैं, रूट के बाय एम, यानी कि टाइम पीरियड का फॉर्मूला होगा टू पाई एम बाई के, ये टाइम पीरियड का फॉर्मूला होना चाहिए, ठीक है। सो ये हमारी जनरल इक्वेशन है।
ओके, इनिशियल फ़ेज़ का क्या मतलब है, थोड़ी सी इस पे चर्चा करते हैं। इनिशियल फ़ेज़ हम लोगों को क्या बताता है, इसको जरूर हम एक बार देखेंगे। हम देखते हैं जब एसएचएम हो रहा है, मान लेते हैं हम एक सिंपल हार्मोनिक मोशन कंसीडर कर रहे हैं, ठीक है। तो यहाँ पे मैं एक सिंपल हार्मोनिक मोशन दिखाता हूं आपको। ये हम लोग अपनी वॉल ले लेते हैं, फ्लोर ले लेते हैं और किसी पार्टिकल को एसएचएम करते हुए दिखाते हैं। Let us से मैं यहाँ पे एक स्प्रिंग मास सिस्टम इस तरीके से दिखा रहा हूँ, ठीक है ना। ये हमारा स्प्रिंग मास सिस्टम है। यहाँ पे मेरी इक्विलिब्रियम पोजीशन है, मैंने मान लिया this is my equilibrium position, और इक्विलिब्रियम पोजीशन को मैं क्या कहता हूँ, यहाँ पे हम इसको बोल सकते हैं x is equal to zero. और पार्टिकल ऑसिलेट कर सकता है इन दो पोजीशंस के बीच में, यानी कि यहाँ पे अब हम अलग-अलग पोजीशंस के नेम दे देंगे। मैं यहाँ पे मान लेता हूँ this is x is equals to zero, ये हो गया मेरा x is equals to plus a, ये हो गया मेरा x is equals to minus a. तो पार्टिकल क्या कर रहा है, ऐसे ऐसे ऑसिलेट कर रहा है। फॉर एग्जाम्पल आप इस बॉटल को कंसीडर करो, मानो ये बॉटल ऑसिलेट कर रही है ऐसे ऐसे, आपने इसको स्प्रिंग के साथ बाँध दिया तो ये बॉटल ऐसे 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 ऑसिलेट कर रही है, जैसे ये पार्टिकल ऑसिलेट कर रहा है। तो ये इक्विलिब्रियम पोजीशन है, इससे कितना आगे जा रही है, प्लस ए, इस इक्विलिब्रियम पोजीशन से कितना पीछे आ रही है, प्लस ए। क्या कर रही है, इस तरीके से ऑसिलेट कर रही है। इसको मैं करता रहता हूँ, करता रहता हूँ, ये ऑसिलेशन चलता रहता है, इनफाइनाइट टाइम तक चल रहा है, ये कभी नहीं रुक रही। आप मान के चलो ये इस तरीके से चलती जाती है, चलती जाती है और ये कभी भी नहीं रुकती, ठीक है ना। आप देख सकते हो सबसे कोने वाली पोजीशन पे जाके रुकना पड़ता है इसको, है ना। पार्टिकल जब यहाँ पहुँचता है तो उसको रुकना पड़ता है क्योंकि डायरेक्शन चेंज करनी है, तो फिर पीछे आती है, फिर यहाँ आके रुकती है, फिर आगे जाती है, फिर यहाँ जाके रुकती है, फिर पीछे आती है, यानी कि ऑसिलेशन स्टॉप नहीं हो रहा, बट इसकी वेलोसिटी जीरो होती है किस पोजीशन पे, किस पोजीशन पे। दो पोजीशन ऐसी हैं, यहाँ पे इसकी वेलोसिटी जीरो होगी, अदरवाइज वो डायरेक्शन कैसे चेंज करेगा। यहाँ पे भी इसकी वेलोसिटी जीरो होगी, अदरवाइज उसकी डायरेक्शन कैसे बदलेगी। यानी कि these are extreme position, इनको हम बोलते हैं अपनी एक्सट्रीम पोजीशन। ये भी एक्सट्रीम पोजीशन है, ये भी मेरी एक्सट्रीम पोजीशन है, ठीक है ना। तो ये मेरी एक्सट्रीम पोजीशंस कहलाती हैं। यहाँ पे पार्टिकल रुकता है, दो एक्सट्रीम पोजीशंस हैं और बीच वाली पोजीशन को हम जानते हैं, इस वाली को हम बोलते हैं मीन और इक्विलिब्रियम पोजीशन। ये मीन और इक्विलिब्रियम पोजीशन है, बाकी दोनों कॉर्नर वाली एक्सट्रीम है। यहाँ पे मेरा एम्पलीट्यूड मैक्स, यहाँ पे मेरा पोजीशन मैक्सिमम है यानी एम्पलीट्यूड है, यहाँ पे मेरी पोजीशन जीरो है, इसकी डिस्प्लेसमेंट मेरा इसका जीरो है। तो अगर हम ध्यान से देखेंगे यहाँ पे हम क्लियरली कह सकते हैं, इस केस में मैं क्लियरली आपको एक चीज बता सकता हूं कि भाई यहाँ पे अगर मेरी वेलोसिटी जीरो है तो इस पॉइंट पे मेरी वेलोसिटी हमेशा मैक्सिमम होगी, ठीक है ना। यहाँ पे मेरी वेलोसिटी हमेशा मैक्सिमम होगी, तो जब वो अपनी मीन पोजीशन पे आएगा तो उसके पास स्पीड सबसे ज्यादा होगी और एक्सट्रीम पे इसकी स्पीड सबसे कम होगी। और साथ के साथ हम ये भी कह सकते हैं यहाँ पे मेरा एक्सेलरेशन मैक्सिमम होगा, यहाँ पे मैक्सिमम एक्सेलरेशन होगा, कितना होगा, माइनस ओमेगा स्क्वायर ए, ठीक है ना। यहाँ पे एक्सेलरेशन लगेगा कहाँ, टुवर्ड्स the centre. यहाँ पे भी एक्सेलरेशन टुवर्ड्स the centre यानी कि इक्विलिब्रियम पोजीशन बोलना चाहिए, तो हमेशा acceleration towards the equilibrium position लगेगा।
यहाँ भी एक्सेलरेशन मेरा मैक्सिमम होगा ओमेगा स्क्वायर ए, ठीक है ना। यहाँ माइनस ओमेगा स्क्वायर ए ये सिर्फ बता रहा है कि लेफ्ट साइड लग रहा है एक्सेलरेशन, यहाँ प्लस ओमेगा स्क्वायर ए ये बता रहा है कि एक्सेलरेशन राइट साइड है। और हमारी इक्विलिब्रियम पोजीशन पे क्योंकि नेट फोर्स जीरो है तो यहाँ पे मेरा एक्सेलरेशन मिनिमम है, यहाँ पे मेरा एक्सेलरेशन कितना हो जाएगा मिनिमम, मतलब यहाँ पे एक्सेलरेशन मेरा जीरो है, यहाँ पे कोई एक्सेलरेशन नहीं है, ठीक है ना। यहाँ पे एक्सेलरेशन टुवर्ड्स दी इक्विलिब्रियम, यहाँ भी टुवर्ड्स द इक्विलिब्रियम और यहाँ पे एक्सेलरेशन जीरो। तो जहाँ एक्सेलरेशन जीरो है वहाँ वेलोसिटी मैक्सिमम है, जहाँ वेलोसिटी जीरो है वहाँ एक्सेलरेशन मैक्सिमम है, क्योंकि आपने इसको खींचा हुआ है तो एक्सेलरेशन सबसे ज्यादा यहाँ होगा, ये सबसे दूर है। जितना दूर होगे, जितना आप दूर होगे इक्विलिब्रियम पोजीशन से, उतना स्प्रिंग ज्यादा स्ट्रेच होगा, उतना ही फोर्स ज्यादा, उतना ही एक्सेलरेशन ज्यादा। यहाँ पे स्प्रिंग स्ट्रेच नहीं है, कंप्रेस नहीं है, फोर्स जीरो है, एक्सेलरेशन जीरो है। हाँ, अब बात करते हैं इनिशियल फेज का क्या मतलब है। देखो भाई, जब मैंने कहा कि बॉटल इस तरीके से ऑसिलेट कर रही है, ये पार्टिकल आगे पीछे आगे पीछे ऐसे ऑसिलेट कर रहा है, कर रहा है ना बेटा, है ना। तो अब ये ऑसिलेट कर रहा है, मान लो मैंने आपको दो मिनट के लिए बोल दिया अपनी आँखों को बंद कर लो, आराम दो, आपने अपनी आईज को क्लोज कर दिया, ठीक है ना, और एकदम से आप अपनी आँख को कहो कि चलो मैं एकदम आपसे बोलूं कि ओपन कर लो, आपने जैसी आँखें ओपन करी, मान लो ये पार्टिकल यहाँ था, तो आपके लिए इसकी इनिशियल पोजीशन ये हो गई। आप बोलोगे सर जब जैसी मैंने आँखें खोली ये पार्टिकल यहाँ था और पीछे जा रहा था, मान लो मैंने कहा फिर से आईज क्लोज करो, फिर आपने जैसी अपनी आँखें ओपन करी, मान लो पार्टिकल यहाँ था, है ना, और फिर ये आगे जा रहा था, यानी कि आपने जब अपनी आँखें ओपन करी पार्टिकल यहाँ था, तो आपके लिए इनिशियल पोजीशन ये हो गई। यानी कि जो इनिशियल फेज है ना, वो यही बताने की कोशिश करता है कि जब आप जर्नी स्टार्ट करते हो, यानी कि जब आप देखना स्टार्ट करते हो, पार्टिकल तो ऑसिलेट कर रहा है, एसएचएम तो हो रहा है, बट आप जैसे ही ऑब्जर्व करना स्टार्ट करते हो वो ऑब्जेक्ट आपको कहाँ दिख रहा है, उसको हम बोलते हैं इनिशियल पोजीशन। वो पोजीशन को बोलते हैं इनिशियल पोजीशन, और वो किस पे डिपेंड करती है, इनिशियल फेज पे। एग्जाम्पल के तौर पे मैं मान लेता हूं जैसे ही आपने अपनी आईज ओपन की ऑब्जेक्ट यहाँ था, मान लो आपने अपनी आँखें ओपन करी ऑब्जेक्ट यहाँ था और कहाँ जा रहा था, आगे की तरफ जा रहा था, ये ऐसे ऐसे ऑसिलेट कर रहा था। मैंने कहा आईज क्लोज करो, आपने कर ली। मैंने कहा आईज ओपन करो, आपने जैसी आईज ओपन करी वो यहाँ दिखा आपको और फिर आगे जाता हुआ दिखा। तो ऐसे केस में हम देख सकते हैं इसका इनिशियल फेज क्या होगा। तो इसके लिए हमें कंडीशन लेनी पड़ेगी कि भाई when we open eyes, हमने जैसी आँखें खोली, इसका मतलब जैसी टाइम जीरो था, जैसे आपने आँखें ओपन करी आपने ऑब्जर्वेशन लेना शुरू किया, टी जीरो उसी को कहते हैं। टी जीरो का ये मतलब नहीं है जब दुनिया बनी, <laughs> ठीक है ना, टी जीरो का मतलब है जब आपने ऑब्जर्वेशन लेनी शुरू की, जीरो टाइम, ठीक है। जो जब टी जीरो था तो आपने क्या बताया कि सर मुझे ऑब्जेक्ट यहाँ दिखा, कहाँ दिखा, आपने क्या बताया मुझे x is equals to zero पे दिखा, तो फिर आप कहोगे सर फाइंड फाई। अब हमें यहाँ पे फाई, फाई बताना है कि फाई कितना होगा, तो मैं इक्वेशन में यूज कर लूँगा। मुझे जनरल इक्वेशन ये वाली यूज कर लेता हूँ, मैं कॉस वाली भी कर सकता था, मैं अभी साइन वाली कर रहा हूँ, ओमेगा टी प्लस फाइव, मैंने ये जनरल इक्वेशन यूज कर ली। फिर मैंने आपसे पूछा आपने जैसी आँखें खोली तो क्या देखा, तो आपने बोला सर आँखें खोली t is equal to zero पे एक्स जीरो था। मैंने कहा यहाँ डाल दो, एक्स को जीरो डाल दो, और किसको ज़ीरो डाल दो? टी को ज़ीरो डाल दो। आपने डाल दिया। तो हमारे पास क्या इक्वेशन आ गई? अगर आप ध्यान से देखोगे, हमें क्या मिला? Zero is equals to A sine phi. यही तो मिला ना, क्योंकि ये वाला तो ज़ीरो हो गया। तो ए को भी ज़ीरो में डिवाइड करोगे, ये ज़ीरो ही बन जाएगा। यानी कि आपने कहा कि सर साइन फाइव मेरा ज़ीरो है तो आपके फाइव की वैल्यू क्या आ गई? ज़ीरो आ गई। ज़ीरो डिग्रीज, क्योंकि फाइव कितना आ गया मेरा? ज़ीरो डिग्रीज। तो आपने बोला कि सर इसका मतलब है फाइव ज़ीरो है तो आपकी जनरल इक्वेशन बन जाएगी ए साइन ओमेगा टी। यानी कि एसएचएम में हमारी general equation A sine omega t कब बनेगी? जब पार्टिकल आगे जा रहा हो, है ना? जब पार्टिकल आगे जा रहा होगा तो यहाँ पे हम क्या डालेंगे? फाइव को कितना डाल देंगे? ज़ीरो डिग्री डाल देंगे जब पार्टिकल आगे जा रहा होगा। अच्छा आप जानते हो फाइव पे भी, फाइव की वैल्यू अगर हम ज़ीरो लेंगे तो भी साइन फाइव ज़ीरो हो जाएगा, है ना? और अगर मैं फाइव को 180 डिग्री लेता, है ना? अगर मैं फाइव को कितना लेता? 180 डिग्री यानी कि पाई लेता तो भी साइन पाई भी ज़ीरो होता है। तो आप कह सकते हो कि सर आपने ज़ीरो ही क्यों लिया, पाई क्यों नहीं लिया? तो ज़ीरो तब लेंगे जब ये फॉरवर्ड डायरेक्शन में जा रहा हूँ, और पाई तब लेंगे जब वो बैकवर्ड डायरेक्शन में जा रहा हूँ। पाई तब लेंगे जब वो बैकवर्ड डायरेक्शन में जा रहा हो, और ज़ीरो तब लेंगे जब वो फॉरवर्ड डायरेक्शन में जा रहा हो, याद रखना। तो यहाँ पे क्योंकि मैंने बोला था आपने जैसी अपनी आँखें खोली ये पार्टिकल आगे जा रहा था, इसलिए मैंने यहाँ फाइव को ज़ीरो रख दिया, इक्वेशन से आया। यानी कि मेरी इक्वेशन जो थी जनरल इक्वेशन ये थी, बट अब मुझे फाइव की वैल्यू मिल गई है, मैं जानता हूँ मेरा फाइव कितना आ चुका है, ज़ीरो डिग्री आ चुका है, तो आप इस इक्वेशन में फाइव की वैल्यू डाल दो। अब आप देख रहे हो हमें फाइव से क्या हेल्प मिली, हमें फाइव से इसकी इनिशियल पोजीशन का पता चल गया। अब आप इस इक्वेशन में टी डालोगे, टी ज़ीरो डालोगे तो एक्स अपना भी ज़ीरो आ जाएगा। एक और एग्जाम्पल लेते हैं। आप कहोगे सर ऐसा ही क्यों लेना है ना, हम ऐसे भी तो ले सकते हैं कि जैसे हम अपनी आँखों को खोलें, ये भी तो हो सकता है कि पार्टिकल एक्सट्रीम पोजीशन पे हो, ऐसी पॉसिबिलिटी भी है। यानी कि मैं ऐसे मान लेता हूँ कि यही मेरा स्प्रिंग मास सिस्टम है, और आपने अपनी आँखों को जैसे ही खोला और पार्टिकल आपको कहाँ दिखा, पार्टिकल आपको दिखा एक्सट्रीम पोजीशन पे। मैं मान लेता हूँ पार्टिकल आपको यहाँ कहीं नजर आया x is equals to plus A पे, ठीक है ना। पार्टिकल आपको कहाँ नजर आया, x is equals to plus A पे, मैं यहाँ लिख देता हूं, यहाँ नजर आया। जैसे ही आप अपनी आँखों को खोलते हो पार्टिकल आपको यहाँ नजर आता है, ठीक है ना। ये क्या थी मेरी mean position, x is equals to zero. तो आपको पार्टिकल यहाँ नजर आया, आपने जैसी आँखें खोली आपको ये यहाँ नजर आई बॉटल, फिर ये पीछे जा रही थी, है ना। तो आपको मैंने कहा आईज क्लोज करो, ये ऐसे ऐसे ऑसिलेट कर रहा था, आपने जैसी आईज ओपन की पार्टिकल यहाँ था और पीछे की तरफ जा रहा था। तो यहाँ पे अब आप अपनी कंडीशन क्या यूज करोगे, आप कहोगे जनरल इक्वेशन होती है x is equals to A sine Omega t plus phi, है ना? और आपको निकालना है फाइंड फाई, आपको फाई कैलकुलेट करना है, ठीक है ना? पर आपको मैंने क्या कंडीशन दी है, फाई निकालना तो है, पर मैंने आपको क्या दिया है, at t is equals to zero, जैसे ही आप अपनी आँखों को खोलते हो पार्टिकल आपको यहाँ दिखता है, है ना? क्या बोला हमने कि ऑब्जेक्ट हमें कहाँ दिख रहा है, यहाँ पे दिख रहा है, ठीक है, x is equals to A पे दिख रहा है। इसको यूज कर लो, तो इसमें डाल दो इक्वेशन में, x की जगह क्या डाल दिया मैंने यहाँ पे, प्लस ए। इस इक्वेशन में मैंने x की जगह प्लस ए डाल दिया और a sine omega t की जगह जीरो प्लस फाइव, है ना। यहाँ a से a cut गया, वन आ गया, तो यहाँ से साइन फाई की वैल्यू वन आ गई। और साइन फाई की वैल्यू वन कब होती है, जब फाई कितना होता है मेरा 90 डिग्रीज या फिर पाई बाय टू, यानी कि हमें समझ में आ गया कि इस केस में मेरा फाई कितना होगा, 90 डिग्री होगा। यानी कि जो मेरी जनरल इक्वेशन होनी चाहिए वो होनी चाहिए a sine omega t plus pi by two. तो ये मेरी जनरल इक्वेशन होनी चाहिए। इसको आप ए कॉस ओमेगा टी भी लिख सकते हो, क्योंकि ये sine theta plus 90 degree है ना, साइन 90 डिग्री प्लस थीटा या theta plus 90 degree cos theta होता है, वो भी लिख सकते हो। पर यहाँ से आप देख सकते हो फाई अलग आ गया, यानी कि ये डिपेंड कर रहा है, फाई डिपेंड कर रहा है कि ऑब्जेक्ट कहाँ जा रहा है। जब आप उसको देख रहे हो वो कहाँ पे है और कहाँ जा रहा है उस पर डिपेंड कर रहा है, इसलिए इसको इनिशियल फेज कहते हैं। ये हमें इसकी इनिशियल इंफॉर्मेशन देता है, t is equal to zero पे पार्टिकल कहाँ है, इसको समझने में हमारी मदद करता है। T is equal to zero पे पार्टिकल कहाँ है ये समझने में हमारी मदद इनिशियल फेज करता है। हाँ, इसको निकालने का एक तरीका और होता है, हम इसको सर्कुलर मोशन से डील करके भी निकाल सकते हैं, अलग तरीका है उसको निकालने का, थोड़ा आसान तरीका भी है वो। हाँ, बट उसको अलग तरीके से देखेंगे, बाद में देखेंगे। बट यहाँ हमें थोड़ी बेसिक इंफॉर्मेशन मिल गई कि फाई हमें इनिशियल फेज की इंफॉर्मेशन दे रहा है। फाई हमें बता रहा है कि इनिशियल फेज क्या है, t is equal to zero पे पार्टिकल कहाँ लोकेटेड था, उसको जानने में हमारी मदद फाई करता है, ठीक है ना। तो हमें कुछ चीजें यहाँ इंपॉर्टेंट चीजें समझ में आ गई। हमें ये समझ में आ गया x is equals to A sine omega t plus phi में फाई का इंपॉर्टेंट रोल है। ये हमें मदद करता है समझने में t is equal to zero पे पार्टिकल कहाँ है। A हमारा मैक्सिमम डिस्प्लेसमेंट होता है, ओमेगा मेरी एंगुलर फ्रीक्वेंसी होती है, है ना। मैक्सिमम एक्सेलरेशन कितना हो सकता है, आपको एक्सेलरेशन का फॉर्मूला पता है, एक्सेलरेशन था ओमेगा स्क्वायर एक्स, तो मैक्सिमम एक्सेलरेशन कितना हो सकता है पार्टिकल का, ये भी सोच सकते हो। मैक्सिमम एक्सेलरेशन हो सकता है ओमेगा स्क्वायर ए, है ना। आप x की वैल्यू क्या डाल दो यहाँ, प्लस ए, या फिर आप x की वैल्यू माइनस ए डाल दो तो आप ओमेगा स्क्वायर ए भी लिख सकते हो। तो हमने देखा था पार्टिकल का जो मैक्सिमम एक्सेलरेशन है वो कहाँ हो सकता है, इन दोनों एक्सट्रीम पोजीशंस पे। इन दोनों एक्सट्रीम पोजीशंस पे पार्टिकल का जो एक्सेलरेशन है वो मैक्सिमम होता है, ठीक है ना। और यहाँ पे एक्सेलरेशन जीरो, यहाँ पे वेलोसिटी मैक्सिमम होगी।
ठीक है, एक दो क्वेश्चंस करते हैं, फिर वेलोसिटीज वगैरह पे भी डिस्कशन कर लेंगे। यहाँ पे जैसे कि कुछ क्वेश्चन दिया गया, आप देखो क्वेश्चन में क्या दिया है। Two simple harmonic motion A and B are respectively given by these equation. अब आप यहाँ कहोगे कि सर आपने तो x is equal to A sine omega t लिखा था, यहाँ तो y one Y to कुछ दिया है, तो इसमें क्या हुआ? अभी जो हमने ऑसिलेशन माना था कौन सी डायरेक्शन में माना था? एक्स डायरेक्शन में, पर ऑसिलेशन तो वाई डायरेक्शन में भी हो सकता है, हो सकता है ना? सिंपल हार्मोनिक मोशन तो इसका वाई डायरेक्शन में भी हो सकता है, तो ऑसिलेशन तो वाई डायरेक्शन में भी हो सकता है, पॉसिबिलिटी तो वो भी है। तो यहाँ पे जो ऑसिलेशन हो रहा होगा वो वाई डायरेक्शन में हो रहा होगा। तो वाई वन किसके लिए इक्वेशन है? पहले पार्टिकल के लिए, वाई टू दूसरे के लिए। आप दोनों के लिए ध्यान से कंपेयर करो। पहले वाले पार्टिकल का एम्पलीट्यूड ए है, दूसरे वाले का भी ए है, दोनों पार्टिकल सेम एम्पलीट्यूड से वाइब्रेट कर रहे हैं। पहले वाले की फ्रीक्वेंसी एंगुलर फ्रीक्वेंसी ओमेगा है, दूसरे वाले की भी ओमेगा है, दोनों की एंगुलर फ्रीक्वेंसी भी सेम है, यानी कि दोनों का टाइम पीरियड भी सेम होगा, क्योंकि time period two pi by omega होता है। फर्क किस चीज में है? इसका इनिशियल फेज है पाई बाय सिक्स यानी कि थर्टी डिग्री, इसका इनिशियल फेज है थ्री पाई बाय सिक्स यानी कि कितना हो गया, अगर आप ध्यान से देखोगे यहाँ से थ्री से मल्टीप्लाई कर दो आप पाई बाय सिक्स को, तो कितना हो जाएगा यहाँ पे पाई बाय टू ही बन गया ना एक तरीके से, ये three pi by six is nothing but pi by two यानी कि नाइन्टी डिग्री है ना, तो ये नाइन्टी डिग्री हो गया। तो आप इन दोनों के बीच का फेज डिफरेंस बता सकते हो। पहले वाले का फेज ये है, पहले वाले का फेज ये है omega t plus pi by six, दूसरे वाले का फेज है omega t plus three pi by six. तो भाई ओमेगा टी ओमेगा टी तो सेम है, तो इन दोनों का जो इनिशियल फेज है उसी का डिफरेंस निकाल लें। तो फेज डिफरेंस अगर आपको यहाँ से निकालना है तो यहाँ पे अगर आप इन दोनों का फेज डिफरेंस निकालना चाहते हो तो जो इनका इनिशियल फेज है उसका डिफरेंस ही देखना है, यानी कि ये सिंपली हो जाएगा three pi by six minus pi by six, तो ये हो जाएगा आपका टू पाई बाय सिक्स यानी कि pi by three, obviously sixty degrees कह सकते हो, पाई बाय थ्री कह सकते हो। तो ये इन दोनों का फेज डिफरेंस है, है ना। तो पाई बाय सिक्स या पाई बाय थ्री या फिर सिक्सटी डिग्री आपका आंसर आ जाएगा। So answer is pi by three. Simple question है ये, जस्ट फेज डिफरेंस निकालना था आपको, और फेज डिफरेंस आप निकालोगे तो ऑब्वियसली ये दोनों तो सेम है, बस इसी का डिफरेंस है। ये omega t plus pi by six है, omega t plus three pi by six है, नीचे वाले में से ऊपर वाले को माइनस कर दो, ओमेगा टी ओमेगा टी वैसे भी कैंसिल हो जाएगा, अगर आप सब्ट्रैक्ट करोगे पूरे फेज को तो भी सब्ट्रैक्ट हो जाएगा। तो यहाँ से आंसर आ जाएगा आपका सिक्सटी डिग्रीज। यहाँ पे क्या कह रहा है क्वेश्चन में, अगर हम ध्यान से देखें, the displacement of a particle in SHM is indicated by equation. तो यहाँ पे भी जो हमें इक्वेशन दी है वो दी है y is equals to ten sine और यहाँ पे दिया है twenty t plus pi by three, ठीक है। तो अब इसको जनरल इक्वेशन से कंपेयर करो, यहाँ पे ऑसिलेशन x direction में हो रहा है या y direction में, देखो किस डायरेक्शन में ऑसिलेशन हो रहा है, x is equals to कुछ इक्वेशन दी है या y is equals to, y is equals to, यानी कि जो ऑसिलेशन की डायरेक्शन है वो y direction है, वो plus y minus y direction में ऑसिलेट कर रहा होगा। आप जनरल इक्वेशन से कंपेयर करो तो मुझे लिखना चाहिए था a sine omega t plus five. तो आप देखो कंपेयर करने से हमें क्या पता चल रहा है, हमें पता चल रहा है मेरा एम्पलीट्यूड तो 10 है, मेरा ओमेगा कितना है 20 और इनिशियल फेज मेरा पाई बाय थ्री है। हमें क्या चाहिए, हमें चाहिए यहाँ पे टाइम पीरियड। और टाइम पीरियड किससे निकल सकता है, क्या वो एम्पलीट्यूड से निकालते हैं? नहीं, वो किससे निकालते हैं, ओमेगा से। तो टाइम पीरियड के लिए तो मुझे सिर्फ टू पाई बाय ओमेगा ही करना है ना, और ओमेगा हमें पता चल चुका है two pi by omega, omega हो गया ट्वेंटी, यानी कि आ गया pi divided by ten, simple हो गया पाई बाय टेन। तो ये मेरा आंसर आ जाएगा pi by ten. Easy question, आसान है ये भी आप देख सकते हो, इजी है। जस्ट कंपैरिजन करना था हम लोगों को जनरल इक्वेशन से, टाइम पीरियड निकालना है तो ओमेगा चाहिए, उसका एम्पलीट्यूड से क्या लेना देना, टाइम पीरियड में तो हमें ओमेगा चाहिए था बस। Acceleration of a particle executing SHM is, अगर कोई पार्टिकल एसएचएम कर रहा है तो उसके एक्सेलरेशन के बारे में आप क्या जानते हो? It is always directed towards the equilibrium, always towards the one end, continuously changing in direction, maximum at the mean position. क्या लगता है? आप जानते हो मीन पोजीशन पे एक्सेलरेशन क्या होता है? जीरो होता है। तो ये तो गलत हो गई ना स्टेटमेंट। कॉन्टिन्यूसली चेंजिंग डायरेक्शन ऐसा नहीं है, जब पार्टिकल इक्विलिब्रियम से लेफ्ट साइड है तो एक्सेलरेशन राइट साइड लगेगा, जब पार्टिकल इक्विलिब्रियम से राइट साइड है तो एक्सेलरेशन लेफ्ट साइड लगेगा। तो कॉन्टिन्यूसली तो डायरेक्शन नहीं चेंज कर रहा है ना, थोड़ी देर के लिए तो डायरेक्शन फिक्स रहती है ना, तो यानी कि ये भी ऑप्शन गलत है। Always towards the end point, क्या ऐसा होता है कि एक्सेलरेशन एक्सट्रीम की तरफ लगता है, एंड पॉइंट की तरफ लगता है? नहीं। फर्स्ट ऑप्शन की अगर हम बात करें वो बिल्कुल सही है, acceleration always directed towards the equilibrium position. हाँ, ये बात समझ में आई हमें, एक्सेलरेशन हमेशा मीन पोजीशन की तरफ यानी कि इक्विलिब्रियम पोजीशन की तरफ लगता है। उसकी कोशिश रहती है कि पार्टिकल को हमेशा अपने इक्विलिब्रियम यानी कि मीन पोजीशन की तरफ ला सके, ये हमेशा इस कोशिश में लगा रहता है। ठीक है, तो इसका आंसर क्या आ जाएगा? First option. यहां पे हम लोगों को एक ग्राफ से रिलेटेड क्वेश्चन दिया है, इस क्वेश्चन को ध्यान से देखें। The oscillation of a particle on a smooth horizontal surface is represented by this equation. तो आपको यहाँ पे एक इक्वेशन दी गई है, x is equals to a cos omega t। X यहाँ डिस्प्लेसमेंट है, ठीक है ना। अब मैं आपको पहले इसके ग्राफ बना के दिखाता हूँ। चलो, अगर ये हमें दिया ही है तो हम इसके ग्राफ बनाने की कोशिश करते हैं। हम लोगों को क्या दिया है अगर हम ध्यान से देखें, वन सेकेंड, हम लोगों को यहाँ पे दिया है, यहाँ पे x is equals to a cos omega t, ठीक है ना। पहले हम एक एक करके ग्राफ बनाने की कोशिश करते हैं। क्या आप पोजीशन का ग्राफ बना सकते हो? बहुत सिंपल है। अगर आपसे मैं पोजीशन का ग्राफ पूछता, मैं यहाँ लिख देता हूँ x और यहाँ लिख देता हूँ टाइम, तो पोजीशन का ग्राफ कैसा बनेगा? यहाँ पे कॉस वाला ग्राफ बनेगा, राइट। तो कॉस वाला ग्राफ बनना चाहिए, यानी कि कुछ इस तरीके से आपका ग्राफ बनना चाहिए। तो ये हमारा ग्राफ किसका हो जाएगा, बोलो, पोजीशन का ग्राफ हो जाएगा, जो प्लस ए से माइनस ए पे जाएगी। और आप जानते हो यहाँ पे आएगा पाई बाय टू ओमेगा, है ना। और यहाँ पे आएगा आपका कितना आ जाएगा, दोबारा से जीरो किस पे होता है ये, three pi by two omega. यहाँ पे ये कितना आ जाएगा, पाई बाय ओमेगा।
ओके, ये आपको याद होगा, ये हमने कॉस का ग्राफ पढ़ा है, तो x यहाँ कॉस पे डिपेंड कर रहा है, साइन पे नहीं, इसलिए इक्वेशन ऐसे आई। अच्छा, अब अगर आप ध्यान से देखोगे एक्सेलरेशन के फॉर्मूले की बात करोगे तो वो होता है मेरा माइनस ओमेगा स्क्वायर एक्स, यही तो हमने फॉर्मूला पढ़ा था। तो आप एक्सेलरेशन को क्या लिख सकते हो, माइनस ओमेगा स्क्वायर एक्स की जगह क्या लिख सकते हो, ए कॉस ओमेगा टी। तो आप देख सकते हो एक्सेलरेशन का जो फॉर्मूला आया है वो आया है minus omega square A cos omega t. तो यहाँ पे एक्चुअली ये मेरा एम्पलीट्यूड बन गया एक्सेलरेशन का। यहाँ पे आप कुछ लिख सकते हो ए मैक्स, ये मेरा एक्सेलरेशन का एम्पलीट्यूड बन गया कॉस ओमेगा टी। ये पूरा कांस्टेंट है ना, जो भी चीज कॉस के पहले लगी होगी हमने कहा था वही एम्पलीट्यूड होगी। यहाँ कॉस से पहले ए नहीं लिखा, ए ओमेगा स्क्वायर लिखा है, यानी कि ए मैक्स का मतलब यहाँ पे क्या है, ए मैक्स क्या है मेरा, यहाँ पे ओमेगा स्क्वायर ए है। इसी को मैं एम्पलीट्यूड कहूँगा ऑफ एक्सेलरेशन। ये पोजीशन का एम्पलीट्यूड नहीं है, एम्पलीट्यूड ऑफ एक्सेलरेशन, यानी कि ये एक्सेलरेशन की मैक्सिमम वैल्यू है। हम ए को बोलते थे एम्पलीट्यूड ऑफ पोजीशन या डिस्प्लेसमेंट, तो वो डिस्प्लेसमेंट की मैक्सिमम वैल्यू थी। यहाँ पे कॉस से पहले क्या लगा है, ओमेगा स्क्वायर ए, यानी कि एक्सेलरेशन का मैक्सिमम है। तो अगर आप ध्यान से देखोगे, अगर हम एक्सेलरेशन का ग्राफ सोचें, यहाँ पे एक्सेलरेशन के ग्राफ के बारे में सोचें, तो हम यहाँ पे वाई एक्सिस पे लिख देते हैं ए, एक्स एक्सिस पे लिख देते हैं टाइम, ठीक है, लिख दिया हमने। अब अगर आप ध्यान से देखो, ये, ये इक्वेशन किसकी है, ये माइनस कॉस की है। हमने लास्ट क्लास में देखा था, अगर हमें कॉस का ग्राफ पता है ऐसा, तो माइनस कॉस का ग्राफ कैसा होगा, इन्वर्टेड, यानी कि यहाँ माइनस कॉस का अगर आप ग्राफ बनाओगे तो वो उल्टा ग्राफ बनेगा इस तरीके से, है ना, इसका उल्टा ग्राफ बनेगा। तो ये ग्राफ कुछ इस तरीके से होगा, तो माइनस कॉस का ग्राफ हमारा ऐसे होगा। और इसका एम्पलीट्यूड की बात करें, कहाँ तक जा रहा है, ए मैक्स, यानी कि ये जाएगा माइनस ओमेगा स्क्वायर ए, और यहाँ क्या आ जाएगा, ओमेगा स्क्वायर ए, ठीक है ना। तो ये हमारा ग्राफ किसका होना चाहिए, कॉस ओमेगा टी का। ऑब्वियसली ये पॉइंट हो जाएगा मेरा पाई बाय टू ओमेगा, ये वाला पॉइंट होगा मेरा three pi by two omega. Okay, so अब हम इसको अपने ग्राफ से कंपेयर करते हैं, ठीक है ना। अगर ए मेरा कॉस का ग्राफ है तो एक्सेलरेशन भी कॉस का ग्राफ होगा, बट नेगेटिव साइन के साथ, क्योंकि acceleration minus omega square A होता है। ओके, सो आप देख सकते हो यहाँ पे अगर हम क्वेश्चन की बात करें तो क्वेश्चन में कौन सा ग्राफ आपको सही लगता है। यहाँ हम लोगों को एक्सेलरेशन टाइम ग्राफ दिए हैं ऑप्शंस में, कौन सा ग्राफ आपको ठीक लग रहा है एक्सेलरेशन टाइम के लिए। माइनस कॉस वाला ग्राफ कौन सा है, देखो ये तो कॉस वाला ग्राफ है क्योंकि ये ऐसे जा रहा है, ये कॉस वाला ग्राफ है। ये किसका ग्राफ है, ये तो नहीं है ना, ये, ये माइनस साइन वाला ग्राफ है, क्योंकि अगर आप साइन का ग्राफ देखते हो ऐसे होता है तो माइनस साइन का ग्राफ ऐसे होगा, तो ये माइनस साइन का, ये भी गलत है। यहाँ आ जाओ, ये किसका ग्राफ है, ये माइनस कॉस का ग्राफ है, ये ग्राफ बिल्कुल ठीक है। ये वाले ग्राफ पे आ जाओ, ये साइन का ग्राफ है, तो ये भी नहीं है, ये साइन का ग्राफ है, ये माइनस साइन वाला कर्व है, ये कॉस वाला कर्व है, ये माइनस कॉस वाला है। और हमें पता है acceleration minus omega square A cos omega t है, यहाँ ओमेगा टी से पहले नेगेटिव साइन भी है।
ठीक है ना? समझ में आ रहा है अच्छी तरीके से? तो इसका जो करेक्ट ग्राफ होगा, आप कंपेयर भी करके देख सकते हो, इसका जो करेक्ट ग्राफ होगा वो कौन सा होगा, आपने कंपेयर किया, ये वाला ग्राफ होगा। उसने बस इतना रीजन बनाया, उसने यहाँ से शुरू करा है बनाना, t is equal to zero से स्टार्ट करा है ग्राफ, इसलिए उसका ये वाला कर्व आ रहा है। टी को नेगेटिव नहीं ले रहा, टी पॉजिटिव ले रहा है, टाइम को पॉजिटिव ले रहा है, इसलिए सिर्फ आगे वाला कर्व आ रहा है। ठीक है, ओके। एक्सेलरेशन पोजीशन रिलेशन, थोड़ा सा इस पे चर्चा करते हैं, ऑल्दो वैसे हम काफी चीजें इस पे ऑलरेडी डिस्कस कर चुके हैं। अब हमें पता है एक्सेलरेशन का क्लियरली हम जानते हैं, जो फॉर्मूला है हमें समझ में आ चुका है कि जो मेरा एक्सेलरेशन का फॉर्मूला है that is nothing but minus omega square x. यही तो फॉर्मूला है हमारे एक्सेलरेशन का, है ना। एक्सेलरेशन वर्सेस पोजीशन रिलेशन ये है, ठीक है ना। अगर हम ध्यान से देखें, जब हम x is equals to zero डाल देते हैं, यानी कि इक्विलिब्रियम पोजीशन डाल देते हैं, हम कौन सी पोजीशन की बात करते हैं, इक्विलिब्रियम या फिर मीन पोजीशन की बात करते हैं, उस पोजीशन पे हमें पता है एक्सेलरेशन कितना आएगा, इस फॉर्मूले से देख के ही पता चल रहा है जीरो आएगा। ये हमने कहा भी था मीन पोजीशन पे एक्सेलरेशन जीरो होगा। इसकी मैक्सिमम वैल्यू भी हमने डिस्कस कर ली, ठीक है ना। इसकी मैक्सिमम वैल्यू की अगर हम बात करें, यानी कि इसके एम्पलीट्यूड की, मैंने अभी ग्राफ से भी दिखाया था, आप यहाँ भी देख सकते हो। ये कब आएगा, जब x is equals to plus minus a होगा, यानी कि जो a max है, ठीक है ना, या तो आप उसको लिख सकते हो माइनस ओमेगा स्क्वायर ए या फिर ओमेगा स्क्वायर ए, डिपेंड करता है आप राइट साइड हो लेफ्ट साइड हो, पर इसका जो मैग्नीट्यूड है, जो इसका मैग्नीट्यूड है ए मैक्स का, अगर हम सिर्फ मैग्नीट्यूड की बात करें वो डेफिनेटली ओमेगा स्क्वायर ए है। This is a maximum value of acceleration, magnitude of acceleration, ठीक है ना। तो एक्सेलरेशन कहाँ मैक्सिमम होता है, एक्सट्रीम पर, एक्सट्रीम और एंड पॉइंट्स, आप बोल सकते हो एंड पॉइंट्स पे एक्सेलरेशन मैक्सिमम होता है, एक्सट्रीम पे ये मैक्सिमम होता है। ग्राफ बनाने की बात करें, आपसे कहें कि भाई इसका ग्राफ भी डिस्कस कर लो, ग्राफ पे भी चर्चा कर लो, तो अगर हम ध्यान से देखिए ग्राफ कोई मुश्किल नहीं है, आप इसका ग्राफ इजीली देख सकते हो। एक्सेलरेशन वर्सेस पोजीशन, कैसा ग्राफ आप लोगों को नजर आ रहा है, एक्सेलरेशन वर्सेस पोजीशन, ठीक है। अब जैसे ही मैं यहाँ इक्वेशन लिखूँगा एक्सेलरेशन वर्सेस पोजीशन, तो इक्वेशन है माइनस ओमेगा स्क्वायर एक्स। तो काफी बच्चे बोलेंगे पैराबोला, जो कि गलत है। नहीं सर पैराबोला सही है सर, यहाँ पे स्क्वायर लगा है। अरे बेटा ग्राफ बन किसके बीच में रहा है, ए और ओमेगा के बीच में या ए और एक्स के बीच में, पहले ये डिसाइड करो। ग्राफ बन रहा है ए और एक्स के बीच में, ना कि ए और ओमेगा स्क्वायर। तो अगर आप पैराबोला सोच रहे हो तो बिल्कुल गलत सोच रहे हो। गलत सोच रहे हो, क्यों सोच रहे हो, क्योंकि हमें ए और ओमेगा में नहीं, ए और एक्स में बनाना है। यहाँ वेरिएबल मेरा ए है और दूसरा मेरा एक्स है, तो ग्राफ बनना है ए और एक्स के बीच में। ये मेरा ए है और दूसरा मेरा एक्स है, तो ओमेगा को तो हमें देखना ही नहीं है, वो तो कांस्टेंट है। ओमेगा कैसा कांस्टेंट है, पॉजिटिव, और उससे पहले एक साइन लगा है नेगेटिव, यानी कि ये स्ट्रेट लाइन की इक्वेशन है, ए की पावर वन एक्स की पावर वन, ये हमारी स्ट्रेट लाइन की इक्वेशन है। ये कैसी इक्वेशन है मेरी, स्ट्रेट लाइन।
ठीक है ना? स्ट्रेट लाइन की इक्वेशन याद है, y is equals to m x plus c होती है, तो यहाँ पे इसका कोई इंटरसेप्ट नहीं है, यानी कि ओरिजिन से स्टार्ट होगी। ये स्ट्रेट लाइन की इक्वेशन है, जहाँ पे इसका स्लोप, स्ट्रेट लाइन का जो स्लोप है वो कितना हो जाएगा मेरा, मेरा जो स्लोप है वो बन जाएगा माइनस ओमेगा स्क्वायर, जो कि एक नेगेटिव है, इसका स्लोप मेरा नेगेटिव है। तो एक स्ट्रेट लाइन की इक्वेशन मुझे कैसे पता स्ट्रेट लाइन है, लीनियर इक्वेशन है, ए की पावर वन एक्स की power one, one one relation है, जो एक एक्सेलरेशन पे एक पोजीशन, एक पोजीशन पे एक एक्सेलरेशन और नेगेटिव स्लोप वाली, और इसका कोई इंटरसेप्ट नहीं है, है ना। जैसे हम लिखते थे y is equals to m x plus c, तो ये c intercept होता था कि ग्राफ y axis को कहाँ काटेगा, यहाँ पे वाली टर्म है ही नहीं, यानी कि वो ओरिजिन पे कट करेगा। तो कहने का मतलब है ये ग्राफ इस तरीके से आएगा, ठीक है ना, ये ग्राफ इस तरीके से आएगा। और इस ग्राफ का अगर आपसे स्लोप पूछ लिया जाए तो इस ग्राफ का स्लोप कितना होगा, माइनस ओमेगा स्क्वायर, ठीक है ना। नेगेटिव स्लोप वाली लाइन ऐसी ही नजर आती है, तो यानी कि ये सेकंड और फोर्थ क्वाड्रेंट में बन रहा है, है ना। F is equals to K x का भी अगर आप ग्राफ बनाते थे तो ऐसा ही बनता था। इवन फोर्स और एक्स के बीच का ग्राफ भी अगर आप बनाते थे, रीस्टोरिंग फोर्स और एक्स के बीच का ग्राफ बनाओगे तो भी ऐसे बनेगा, बस इसमें स्लोप मेरा माइनस के आएगा, बस इतना ही फर्क है। सेम ही ग्राफ है दोनों का अगर आप ध्यान से देखेंगे, बस थोड़ा सा स्लोप में फर्क है, ठीक है ना। तो ये याद रखेंगे, acceleration versus position graph straight line होगा। Okay, A body executing SHM has a maximum velocity of 1 meter per second and a maximum acceleration of 4 meter per second square, its amplitude in meters. So अगर हम बात करें, हमने मैक्सिमम एक्सेलरेशन के बारे में तो डिस्कस कर लिया, बट क्यों ना अब एक बार मैक्सिमम वेलोसिटी के बारे में पहले डिस्कशन कर ले, तब हम क्वेश्चन पे आए, क्योंकि अगर हम इस क्वेश्चन की बात करें वो मैक्सिमम वेलोसिटी और एक्सेलरेशन को रिलेट कर रहा है। So let's just try to understand what is maximum velocity. बहुत आराम से देख सकते हैं। आपको पोजीशन टाइम रिलेशन पता है, आपको पता है पोजीशन का फॉर्मूला क्या है, हमने मान लिया a sine omega t plus phi. थोड़ा सा इजी करते हैं, है ना, एज्यूम कर लो फाई हमारा जीरो, थोड़ा सा इजी बना लेते हैं, एज्यूम फाई जीरो ले लेते हैं, ठीक है ना। तो इक्वेशन थोड़ी इजी हो जाएगी, देखने में कॉम्प्लिकेटेड सी नहीं लगेगी। चलो ये एस एच एम की ही इक्वेशन है, बिल्कुल ठीक है, ये मान लिया हमने, एज्यूम कर लिया, ठीक है। चलो अगर मैं वेलोसिटी की बात करूं, वेलोसिटी कैसे निकालेंगे हम, dx by D T करके निकालेंगे, है ना, भूल तो नहीं गए। वेलोसिटी पोजीशन से कैसे निकालते हैं, इंस्टेंटेनियस वेलोसिटी कैसे निकालते हैं, पोजीशन का डिफरेंशिएशन करके विद रिस्पेक्ट टू टाइम। क्या ऐसे ही निकलती थी हमारी इंस्टेंटेनियस वेलोसिटी? भूल गए, भूल गए, याद है, याद है, वेरी गुड। अगर याद है तो बहुत अच्छी बात है, भूल गए तो याद करो भाई। इंस्टेंटेनियस वेलोसिटी निकालने के लिए हम डिफरेंशिएट कर सकते हैं। यहाँ पे डिफरेंशिएशन करोगे, ए एज it is रहेगा, कांस्टेंट है, साइन ओमेगा टी का पहले तो आप डिफ्रेंसिएशन देखो कॉस ओमेगा टी हो जाएगा, पर आप डिफ्रेंसिएशन ओमेगा टी से नहीं टी से कर रहे हो सिर्फ। डिफ्रेंसिएशन ओमेगा टी से नहीं कर रहे, सिर्फ टी से कर रहे हो, मतलब ओमेगा और आएगा मल्टीप्लाई में, यहाँ पे ओमेगा टी का डिफ्रेंसिएशन भी करना पड़ेगा। पहले साइन ओमेगा टी का करोगे, चेन रूल है, तो पहले आपको साइन वाला फंक्शन नजर आ रहा है तो साइन का हो गया कॉस, फिर ओमेगा टी मेरे को फंक्शन नजर आ रहा है, ओमेगा कांस्टेंट है, टी का डिफ्रेंसिएशन हो गया वन, तो ओमेगा टी का अगर आप डिफ्रेंसिएशन करोगे तो बचेगा मेरे पास सिर्फ ओमेगा, टी नहीं आएगा, सिर्फ बचेगा ओमेगा। यानी कि पहले आप साइन ओमेगा टी का करोगे तो कॉस ओमेगा टी, फिर ओमेगा टी का करोगे तो सिर्फ क्या बचेगा, ओमेगा टी का डिफ्रेंसिएशन वन। यानी कि यहाँ पे डिफ्रेंसिएशन करने से हमें मिलेगा A omega cos omega t. Differentiation करने से क्या मिलेगा, A omega cos omega t. तो कॉस के साथ जो चीज मल्टीप्लाई है वही तो एम्पलीट्यूड होती है, यानी कि वेलोसिटी की जो मैक्सिमम वैल्यू है वो ए ओमेगा हो गई, इसी को हम इसका एम्पलीट्यूड कह रहे हैं। ओ अच्छा, यानी कि वी मैक्स मेरा ए ओमेगा है, ठीक है ना। इसी को हम एम्पलीट्यूड ऑफ वेलोसिटी कह रहे हैं। एम्पलीट्यूड ऑफ वेलोसिटी मतलब वेलोसिटी की maximum value, amplitude of velocity. Velocity इससे ज्यादा नहीं हो सकती, ये वेलोसिटी की मैक्सिमम वैल्यू है। कंपेयर करो, एक्सेलरेशन की मैक्सिमम वैल्यू आई थी ओमेगा स्क्वायर ए, मैं सिर्फ मैक्सिमम इसका एम्पलीट्यूड डिस्कस कर रहा हूं, वो ओमेगा स्क्वायर ए थी। नेगेटिव पॉजिटिव सिर्फ डायरेक्शन दिखाते हैं, तो हम सिर्फ ये कंपेयर कर रहे हैं। तो मैक्सिमम वेलोसिटी ए ओमेगा है, maximum acceleration omega square A था, दोनों में फर्क नजर आ रहा है, ये अच्छे से आप डिफरेंस देख सकते हो। हाँ, इसके साथ आप एक शॉर्टकट और यूज कर सकते हो, आप डायरेक्टली एक रिलेशन यूज कर सकते हो, वेलोसिटी पोजीशन रिलेशन, ठीक है ना। वेलोसिटी पोजीशन रिलेशन आप यूज कर सकते हो अगर आपको डायरेक्ट क्वेश्चन सॉल्व करने हैं। वो रिलेशन क्या है, आप यहाँ पे वेलोसिटी को लिख सकते हो omega under root of A square minus X square. ये रिलेशन आप डिराइव भी कर सकते हो, कोई खास मुश्किल नहीं है, ठीक है ना। बस आपको क्या करना पड़ेगा, यहाँ से, यहाँ से साइन ओमेगा टी को एक्स बाई ए रखना पड़ेगा और यहाँ पे सब्स्टिट्यूट करना पड़ेगा। कॉस ओमेगा टी को one minus sine square omega t under root में रख सकते हो, सॉल्व कर सकते हो बिना डिराइव करे। मैं लिख रहा हूँ, डिराइव करने की जरूरत नहीं है, आप इसको याद रखो, ये हम लोगों को याद रखना है, ठीक है ना। ये इंपॉर्टेंट है, ये याद रखना भाई, ठीक है ना, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, बहुत सारे मेजर सवाल इससे सॉल्व हो जाते हैं। तो डेरिवेशन करा के मैं आपका टाइम नहीं निकाल रहा, मुझे पता है डेरिवेशन करना भी कोई खास नहीं है, बस यहाँ से साइन ओमेगा टी को एक्स बाई ए कर देना है। कॉस थीटा को हम लिख सकते हैं, हमें पता है sine square theta plus cos square theta one होता है, कॉस थीटा को हम under root of one minus sine square theta लिखते हैं। वैसे ही यहाँ पे भी कॉस ओमेगा टी को under root of one minus sine square omega t लिख सकते हो और साइन ओमेगा टी को एक्स बाई ए डाल सकते हो। पूरा सॉल्व करोगे, फाइनल रिजल्ट ये आएगा और यही रिजल्ट हमारे काम का है।
यही हमारे काम का है, यही मेरे लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, तो मुझे यही सबसे ज़रूरी रिजल्ट अपना याद रख लेना चाहिए। तो क्यों ना हम इसको याद कर लें अच्छे से। ये इंपॉर्टेंट वाला हमारा रिजल्ट है, ये हमारा वेलोसिटी पोजीशन रिलेशन है, ठीक है ना। इसी को हम वेलोसिटी पोजीशन रिलेशन कहते हैं। वेलोसिटी का पोजीशन के साथ कैसा रिलेशन है वो यहाँ से क्लियर कट हम लोगों को नजर आ रहा है। ओके, यहाँ भी आप चेक कर सकते हो, अगर आप x को जीरो डालो, यहाँ भी अगर आप चेक करो, अगर आपने x को जीरो डाला तो क्या आ जाएगा, चलो डालो x को जीरो डालो तो v कितना आ जाएगा, अगर आप ध्यान से देखोगे v is equals to कितना आ जाएगा, यहाँ पे x को जीरो डाला, omega under root a square यानी कि ओमेगा a आ गया, यानी कि v maximum आ गया, ठीक है ना। ये क्या आ गया, v maximum आ गया, यानी कि x is equals to zero पे मीन पोजीशन पे मेरी वेलोसिटी मैक्सिमम होगी, है ना। X is equals to zero यानी कि मीन पोजीशन पे ही मेरी वेलोसिटी मैक्सिमम होगी। ये मैंने आपको पहले ही बताया था SHM में एक्सट्रीम पोजीशन पे एक्सेलरेशन सबसे ज्यादा, मीन पोजीशन पे वेलोसिटी सबसे ज्यादा। अब ये मत कहना कि सर ऑब्जेक्ट तो रुका रहता है मीन स्पीड पे, अरे वो हम ऑसिलेशन दे चुके हैं, अब वो ऑसिलेट कर रहा है कॉन्टिन्यूसली, तो जब भी वो मीन पोजीशन को क्रॉस करेगा ना, उस टाइम पे उसकी स्पीड सबसे ज्यादा होगी। ऑलरेडी अगर कोई ऑब्जेक्ट ऑसिलेट कर रहा है उसकी बात कर रहे हैं, ऑब्जेक्ट रुका नहीं हुआ, ऑसिलेटिंग ऑब्जेक्ट में एक्सट्रीम पोजीशन पे जाके वो रुकता है और मीन पोजीशन पे स्पीड ज्यादा, एक्सट्रीम पोजीशन पे एक्सेलरेशन मैक्सिमम, मीन पोजीशन पे स्पीड मैक्सिमम, वेलोसिटी का मैग्नीट्यूड मैक्सिमम। यहीं पे अगर मैं x को a डाल दूं, है ना, x को प्लस माइनस a डाल दूं तो आप देख सकते हो a square minus a square बन जाएगा जीरो, तो आपकी वेलोसिटी हो जाएगी जीरो। आपको पता है एक्सट्रीम पे या एंड पॉइंट पे स्पीड जीरो हो जाती है, तो एक्सट्रीम और एंड पॉइंट्स पे आप जानते हो इसकी स्पीड जीरो हो जाएगी, वेलोसिटी जीरो हो जाएगी, वही हम यहाँ से देख रहे हैं, ठीक है ना। सो ये इंपॉर्टेंट वाला कंक्लूजन है भाई, इसको बिल्कुल नहीं ध्यान, बिल्कुल भी भुलाना नहीं है। ये इंपॉर्टेंट दो केसेस भी मैंने यहाँ बताए हैं, एक्सट्रीम पे क्या होगा, मीन पे क्या होगा, इसको भी बहुत ध्यान से अपने को देखना है, ठीक है ना। यहाँ पे ये इंपॉर्टेंट स्लाइड है, यहाँ पोजीशन वेलोसिटी का मैंने रिलेशन बताया है। क्वेश्चन देखते हैं, सवाल क्या है। A body executing SHM has maximum velocity 1 meter per second. क्या बात है, क्वेश्चन में maximum velocity 1 metre per second दे दिया। और अच्छी बात यह है कि अभी अभी हमने वी मैक्स का फॉर्मूला पढ़ा है। क्या फॉर्मूला पढ़ा है हमने सर? ये ओमेगा ए होता है। कितना हो गया omega A? 1 metre per second. बहुत बढ़िया। Maximum acceleration 4 metre per second square. A max दे दिया जी, ए मैक्स कितना होता है? ओमेगा स्क्वायर ए, और ये कितना दे दिया हम लोगों को? 4 मीटर पर सेकंड स्क्वायर। बहुत बढ़िया। निकालना क्या है? एम्पलीट्यूड। क्या लगता है एम्पलीट्यूड निकालने के लिए क्या कर देना चाहिए? सोचो, बहुत आराम से निकाल सकते हो एम्पलीट्यूड। कैसे निकालना चाहिए?
क्या करूँ मैं? बेस्ट तो ये रहेगा मैं इसका स्क्वायर कर दूँ। अगर मैं ऊपर वाली इक्वेशन का स्क्वायर कर दूँ तो ओमेगा स्क्वायर है ना, स्क्वायर कर दिया इस साइड इस इक्वेशन का ऊपर वाली का, तो क्या आ गया? Omega square A square one का स्क्वायर आ गया, यानी कि वन आ गया। ओ अच्छा, यानी कि omega square A square one है, ओमेगा स्क्वायर ए मेरा फोर है, डिवाइड कर दो। अरे डिवाइड कर दो दोनों इक्वेशन को, आंसर आ जाएगा, बहुत आराम से आ जाएगा। डिवाइड कर दो, क्या कट जाएगा डिवाइड करने से? Omega square omega square cut जाएगा, ऊपर ए स्क्वायर है नीचे ए है, तो ए स्क्वायर बाई ए, जिसको आप ए कह सकते हो, और राइट साइड आ जाएगा वन बाई फोर, वो एम्पलीट्यूड आ गया वन बाई फोर, यानी कि जीरो पॉइंट टू फाइव। तो एम्पलीट्यूड कितना आ गया? जीरो पॉइंट टू फाइव हो गया। ठीक है, आराम से क्वेश्चन होगा ये, बिल्कुल बिंदास तरीके से। सब्स्टिट्यूशन भी यूज कर सकते थे आप, ऐसे भी कर सकते थे। ओमेगा की वैल्यू यहाँ से आ जाती, यहाँ से हमारा ओमेगा की वैल्यू क्या आ जाती वन बाई ए, और यहाँ डाल देते वन बाई ए को तो भी आंसर आ जाता। जैसे आपको इजी लगे, सब्स्टिट्यूशन से करना है सब्स्टिट्यूशन से कर लो, बट आपको आंसर आना चाहिए। फाइनल मतलब यही है, फाइनल मकसद यही है कि हमारा आंसर सॉल्व हो जाना चाहिए, आंसर आ जाना चाहिए। अगला क्वेश्चन कह रहा है the equation for the displacement of the particle executing SHM is given by this, then the velocity at 3 centimetre from the mean position. यानी कि यहाँ एसएचएम कौन सी डायरेक्शन में हो रहा है? वाई डायरेक्शन में। क्या इक्वेशन दी है अपने को? 5 साइन और कितना दिया है? 2 पाई टी, है ना, 5 साइन 2 पाई टी, ये इक्वेशन है। जनरल इक्वेशन से कंपेयर करो, जनरल इक्वेशन होती है A sine omega t plus phi, यही होती है ना। कंपेयर करके क्या मिला सर? एम्पलीट्यूड 5 है। कंपेयर करके क्या मिला? ओमेगा 2 पाई है। कंपेयर करके क्या मिला? फाइव जीरो है। कंपेयर करो ना, ओमेगा टी, टी के साथ यहाँ 2 पाई मल्टीप्लाई है, टी के साथ यहाँ ओमेगा, ओमेगा हो गया 2 पाई, और यहाँ पे प्लस में कुछ है ही नहीं तो मतलब प्लस जीरो होगा, मतलब फाइव तो यहाँ है ही नहीं। यही मेरी जनरल इक्वेशन बन रही है, सब कुछ सेंटीमीटर में आ रहा है बिल्कुल सही, है ना। तो ए भी जो आया है मेरा वो सेंटीमीटर में है, ठीक है ना। ए भी किसमें आया मेरा? सेंटीमीटर में, ठीक है। अब अपने को क्या चाहिए? वेलोसिटी एट 3 सेंटीमीटर। क्या फॉर्मूला यूज करें? V is equals to क्या यूज करें? अभी हमने एक फॉर्मूला पढ़ा है, omega A square minus X square. क्या हमें ए को मीटर में कर देना चाहिए? कर देना चाहिए था अगर यहाँ पे आंसर मीटर पर सेकंड में होता, पर आंसर सारे सेंटीमीटर पर सेकंड में है, इसलिए मैं कन्वर्ट नहीं करूँगा, है ना, इसलिए मैं कन्वर्ट नहीं करूँगा। ओमेगा की जगह डाल देंगे 2 पाई, ठीक है ना, और ए की जगह कितना डाल देंगे, यहाँ पे 5 है तो ए का स्क्वायर यानी कि 25, ठीक है ना। और क्या आ जाएगा अगर आप ध्यान से देखोगे, एक्स का स्क्वायर यानी कि वेलोसिटी है 3 सेंटीमीटर फ्रॉम मीन, तो एक्स की वैल्यू हमें 3 दे दी है ना, यानी कि हमें एक्स की वैल्यू कितनी दे दी, 3 सेंटीमीटर, तो उसका स्क्वायर करोगे तो यहाँ 9 आएगा, यहाँ आएगा 2 pi under root of 25 minus 9 यानी कि आ गया 16, तो ये आ गया टू पाई और इंटू कितना आ गया फोर, है ना, यही आ गया ना। तो यहाँ से कितना आ गया मेरा एट पाई ए, ठीक है। तो ये मेरी क्या आ गई, अगर आप ध्यान से देखोगे वेलोसिटी, सॉरी एट पाई है ना, एट पाई ए नहीं, सिर्फ eight pi, sorry eight pi, ठीक है ना, यहाँ फोर आ गया था ना मेरा एट पाई। तो ये जो मेरी वेलोसिटी आ गई यहाँ पे वो आ गई एट पाई सेंटीमीटर पर सेकेंड, यानी कि ये लास्ट वाला ऑप्शन। आसान क्वेश्चन है, इजी क्वेश्चन है, जस्ट आइडेंटिफाई करना है भाई। अब तो खिलवाड़ है एकदम, बिल्कुल फॉर्मूले का खिलवाड़ है, एक तो खेलना है अपने को, है ना, खेल तो पसंद है अपने को, ये खेल खेलना है अब क्योंकि हमें फॉर्मूले याद है। अब वो हमारे साथ खिलवाड़ नहीं कर सकते नीट में, अगर हमें फॉर्मूले पता है तो हम खेलेंगे। अब हमारी बारी, ठीक है ना, बहुत डरा दिया हमें एस एच एम ने, अब हम डराएँगे। आने दो क्वेश्चन, आने दो, ब्रिंग it on, ठीक है। चलो अगला सवाल देखो, चलो। For a body in SHM, the velocity is given by this relation, the maximum acceleration is. और मोस्टली बच्चे इस क्वेश्चन को गलत कर देते हैं, मैं बताता हूं क्यों। आपने जैसी ये इक्वेशन देखी तो आपको देखी देखी इक्वेशन लगनी स्टार्ट हो गई होगी, अरे हाँ सर ये इक्वेशन तो देखी देखी है, यहाँ पे लिखा है 144 माइनस सिक्सटीन एक्स स्क्वायर। आपके दिमाग में जो इक्वेशन आती है वो इक्वेशन होती है ओमेगा और under root A square minus X square. यही तो इक्वेशन आती है ना हमारे दिमाग में, यही इक्वेशन सबसे पहले हमारे दिमाग में आती है, ठीक है। पर एक चीज याद करना, अगर मैं इन दोनों इक्वेशन को कंपेयर कर रहा हूं तो इनमें एक बहुत बड़ा डिफरेंस है। इनमें सबसे बड़ा डिफरेंस ये है कि बेटा यहाँ x का कोफिशिएंट 16 है, यहाँ x square का कोफिशिएंट 1 है। तो अगर आप इन दोनों इक्वेशन को कंपेयर कर रहे हो तो ऐसे नहीं कर सकते, आपको कंपेयर करना है ना इन दोनों इक्वेशन को, करना चाहते हो ना कंपेयर, तो सबसे पहले आप एक काम करो, कंपेयर करने के लिए पहले एक्स स्क्वायर का कोफिशिएंट 1 बनाओ, तब कंपेयर करना, उससे पहले कंपेयर करोगे आंसर गलत आ जाएगा, मैं अभी बता रहा हूँ, ध्यान रखो। मैंने फिर से सुन लो मैंने क्या कहा, अगर आप इन दोनों इक्वेशन को, ये मेरी जनरल इक्वेशन है, ये हमारी गिवन इक्वेशन है, ये इक्वेशन मुझे गिवन है और ये मेरे पास जनरल इक्वेशन है जो हमने सीखी है आज, आप कंपेयर करके निकालना चाह रहे हो तो पहले इसको जनरल फॉर्म में लेके आओ। देखो v का कोई कोफिशिएंट नहीं है, यहाँ भी नहीं है, बिल्कुल सही मस्त। यहाँ एक्स स्क्वायर का कोफिशिएंट 16 है, यहाँ 1 है, नहीं ऐसे नहीं चलेगा, यहाँ से मुझे 16 को कॉमन लेना पड़ेगा। यानी कि अगर आप इस इक्वेशन की बात करो, अगर आप इस इक्वेशन को सॉल्व कर रहे हो तो यहाँ पे पहले अंडर रूट और 16 को यहाँ पे आप कॉमन ले लो, तो क्या बचेगा, यहाँ से लोगे 16 नाइन जा होता है तो ये आ जाएगा 9 माइनस एक्स स्क्वायर, और फिर आप क्या करो यहाँ पे 16 को बाहर ले जाओ तो ये आ गया 4, है ना, 16 को अंडर रूट से बाहर ले जाओगे 4 आ जाएगा, और 9 को क्या लिख सकते हो, 3 का स्क्वायर माइनस एक्स स्क्वायर। अब आप कंपेयर करो, अब आप कंपेयर करना चाहते हो, अब आप कंपेयर करो, आपको सब नजर आएगा। आप कंपेयर करो, आप इन दोनों को कंपेयर कर सकते हो, बिल्कुल एक जैसी फॉर्म में है ये। अब कंपैरिजन बनता है, अब कंपेयर करोगे ओमेगा आ जाएगा 4, ठीक है ना, और ए आ जाएगा कंपेयर करने से 3, और आपको क्या निकालना है बोलो, मैक्सिमम एक्सेलरेशन।
और मैक्सिमम एक्सेलरेशन क्या होता है? ओमेगा स्क्वायर ए, यानी कि फोर का स्क्वायर इंटू थ्री यानी कि सिक्सटीन इंटू थ्री यानी कि फोर्टी एट। अब आया ये forty eight metre per second square, यानी कि ये मेरा आंसर आएगा। ठीक है ना? अगर आप ऐसे नहीं करते तो गड़बड़ हो जाएगी। दूसरा तरीका क्या है? या तो आप ऐसे कर लो, या फिर आप एक काम करो, ठीक है ना? या फिर आप क्या कर सकते हो, एक काम कर सकते हो, आप अपनी जनरल इक्वेशन में ओमेगा को अंदर ले जाओ, जनरल इक्वेशन में अंदर ले जाओ। अब ये बन जाएगा omega square A square minus omega square X square, ठीक है ना? और अब हमारी जो गिवन इक्वेशन है वो हमारी गिवन इक्वेशन ये थी, कितनी थी? 144 minus sixteen x square, 144 minus sixteen x square. हाँ, अब आप क्या कर सकते हो, अब कंपेयर कर सकते हो, ठीक है ना? अब अगर आप कंपेयर इसको कर रहे हो तो आप सबसे पहले इन दोनों को कंपेयर करो तो आपको मिल जाएगा omega square x square sixteen x square है, एक्स स्क्वायर एक्स स्क्वायर कटा, ओमेगा यहाँ से आ गया फोर आ गया, है ना? और फिर इसको कंपेयर करो, आपको पता चल जाएगा ओमेगा स्क्वायर ए स्क्वायर मेरा 144 है, अंडर रूट लोगे, अंडर रूट लोगे ओमेगा ए ट्वेल्व आ जाएगा, ओमेगा फोर है, है ना? तो ए की वैल्यू आ जाएगी ट्वेल्व बाय फोर यानी कि थ्री, यानी कि फिर उसके बाद आप ए मैक्स निकाल सकते हो। ये सेकंड मेथड है, ये सेकंड मेथड है। अगर आपको सेकंड मेथड इतना अच्छा नहीं लग रहा तो फर्स्ट मेथड से ही करें, और मेरे हिसाब से फर्स्ट मेथड ज्यादा बेटर है, ठीक है ना? तो सेकंड मेथड से बेटर है, फर्स्ट मेथड से आप कर सकते हैं। जहाँ बस आपको इतना याद रखना है, सबसे इंपॉर्टेंट, ये 16 को कॉमन लेके एक्स स्क्वायर का कोफिशिएंट वन बनाओ भाई, तभी कंपेयर करोगे इससे, नहीं तो फिर इस ओमेगा को अंदर मल्टीप्लाई करो और फिर कंपेयर करो जो सेकंड मेथड में किए, ठीक है ना? तो कई बच्चे अगर ऐसे कर रहे थे सेकंड मेथड से, वो भी देख लें वो कहाँ गलती कर रहे थे, जो फर्स्ट मेथड से कर रहे हैं वो भी देख लें एक बार, ठीक है ना? अच्छा क्वेश्चन है। A particle is executing a simple harmonic motion. Its maximum acceleration is alpha, maximum velocity is beta, then time period. वाह, देखो क्या मजेदार क्वेश्चन बोला है। मैक्सिमम एक्सेलरेशन यानी कि ए मैक्स, क्या होता है ए मैक्स? वो होता है ओमेगा स्क्वायर ए, वो कितना दिया है? अल्फा। फिर बात कर रहे हैं वी मैक्स, वी मैक्स क्या होता है जी? ये होता है ओमेगा ए, ये कितना दिया है? बीटा, ठीक है ना? ए मैक्स सिर्फ मैग्नीट्यूड ले रहे हैं, नेगेटिव लेने की जरूरत नहीं है, हम सिर्फ मैग्नीट्यूड्स की बात कर रहे हैं। आप इनको डिवाइड कर दो, देखो ओमेगा आ जाएगा, है ना? इस इक्वेशन से इसको डिवाइड कर दो, सिंपली डिवाइड करेंगे हम इक्वेशंस को, तो डिवाइड करने से क्या आ जाएगा, यहाँ से ए ए कट जाएगा डिवाइड करने से, है ना? बचेगा क्या, ओमेगा स्क्वायर बाय ओमेगा, यानी कि ओमेगा किसके इक्वल आ जाएगा, अल्फा बाय बीटा। फिर तो कुछ बचा ही नहीं, time period two pi by omega होता है, time period two pi by omega होता है, तो two pi divided by alpha divided by beta, यानी कि two pi beta divided by alpha, तो two pi beta divided by alpha, ये मेरा आंसर आ जाएगा। इजी है ना, देख सकते हो आप कितने आराम से ये क्वेश्चन हो गया। प्रीवियस ईयर में आए हुए सवाल हैं ये, आया हुआ है देखो प्रीवियस ईयर में, और कितना आसान सवाल पूछा है उसने।
A particle executes linear simple harmonic motion with an amplitude of 3 centimeter. When particle is at 2 centimeter from the mean position, the magnitude of its velocity is equal to that of acceleration. Then its time period in seconds is. देखो कितना अच्छा क्वेश्चन दिया है, प्रीवियस ईयर का सवाल है, सारा डाटा आपको दे दिया, एक एक करके इसको फिल्टर करते हैं और फिर सॉल्व करते हैं। बड़ा लग रहा है क्वेश्चन देखने में तो छोटा कर लो उसको समझ के। पहले उसने बोला एस एच एम हो रहा है और एम्पलीट्यूड हमें दे दिया है थ्री, तो जो दिया है मैं तो बस उसी को लिखूंगा, मुझे तो एम्पलीट्यूड मेन नजर आया यहाँ पे तीन सेंटीमीटर। फिर क्या कह रहा है, पार्टिकल कहाँ पे, when particle is at two centimetre, यानी कि x की वैल्यू दे दी टू सेंटीमीटर, तब वो कह रहा है the magnitude of velocity is equal to its acceleration, यानी कि वेलोसिटी एक्सेलरेशन के बराबर है, ये हमें बोल रहा है। अब वेलोसिटी का इक्वेशन क्या था, अगर हम ध्यान से देखें, वेलोसिटी की इक्वेशन थी omega under root a square, sorry velocity की, हाँ ठीक थी, omega under root a square minus x square, और एक्सेलरेशन को आप लिख सकते हो ओमेगा स्क्वायर एक्स। सिर्फ मैग्नीट्यूड लिख रहा हूं इसलिए नेगेटिव साइन नहीं लिखा है, ठीक है ना, याद रखना। अगर नेगेटिव भी लिखोगे आप स्क्वायर करोगे फर्क नहीं पड़ेगा, ठीक है ना। इस तरीके से आप लिख सकते हो। ये acceleration as a function of position, ये वेलोसिटी, माइनस साइन चाहो तो यहाँ लगा दो, कोई फर्क नहीं पड़ता, ठीक है। नेगेटिव लगा दोगे आप, अंडर रूट लगा स्क्वायर करोगे वो गायब हो जाएगा। हम सिर्फ मैग्नीट्यूड्स को कंपेयर कर रहे हैं और कुछ नहीं, ठीक है। यहाँ पे ओमेगा है, यहाँ ओमेगा स्क्वायर है, यानी कि यहाँ आ जाएगा under root of a square minus x square. इस ओमेगा को यहाँ डिवाइड कर दोगे तो ये ओमेगा एक्स आ जाएगा, आ जाएगा, ठीक है ना, ये ओमेगा एक्स आ जाएगा, ठीक है ना। फिर आप यहाँ क्या कर दो, स्क्वायर कर दो बोथ साइड, और उसके बाद सब्स्टिट्यूट कर देना, स्क्वायर बोथ साइड्स और उसके बाद सब्स्टिट्यूट कर देना। एक बार स्क्वायर कर दो यहाँ पे, फिर उसके बाद सब्स्टिट्यूट करेंगे। स्क्वायर करो तो कितना आएगा, यहाँ पे आ जाएगा a square minus x square, यहाँ से आ जाएगा ओमेगा स्क्वायर एक्स स्क्वायर, ठीक है ना। इसको सॉल्व करते हैं अब हम लोग, ठीक है ना। ए की जगह कितना डाल दे, थ्री, है ना। ए की जगह हम कितना डाल दें यहाँ पे, थ्री, तो ये आ जाएगा आपका नाइन, है ना। तो नाइन माइनस एक्स स्क्वायर की जगह यहाँ डाल दोगे टू का स्क्वायर, यानी कि आ जाएगा फोर, ठीक है ना। ए की जगह थ्री डाला तो थ्री का स्क्वायर नाइन, एक्स की जगह फोर, और राइट साइड कितना आ जाएगा यहाँ पे ओमेगा स्क्वायर, और कितना आ जाएगा यहाँ पे एक्स स्क्वायर, एक्स स्क्वायर कितना आ गया यहाँ पे फोर, ठीक है। यहां से ओमेगा स्क्वायर कितना आ गया, यहां से आ गया ये फाइव डिवाइडेड बाय फोर, है ना, ये आ गया फाइव और डिवाइडेड बाय फोर। तो अपने पास जो ओमेगा आ गया वो कितना आ गया, under root five divided by two, four का अंडर रूट लोगे तो टू आएगा। अब यहाँ पे आप ये कंफ्यूज हो सकते हो कि सर सेंटीमीटर को मीटर में कन्वर्ट करना है या नहीं, तो इसका आंसर है जरूरत नहीं पड़ेगी। रीजन आप देख सकते हो, यहाँ डिस्प्लेसमेंट है, यहाँ डिस्प्लेसमेंट है, डिस्प्लेसमेंट डिस्प्लेसमेंट से आप डिवाइड कर रहे हो तो उनकी यूनिट कैंसिल आउट हो जाएंगी, रेशियो यूनिट लेस होती है, ठीक है। तो आप देख सकते हो ओमेगा यूनिट लेस है, इसलिए यहाँ पे कोई फर्क ही नहीं पड़ रहा, ओमेगा खुद ही यूनिट लेस है तो क्या फर्क पड़ेगा।
ठीक है ना? तो अगर हम ध्यान से देखेंगे यहाँ पे हमारा इसकी कोई यूनिट नहीं आ रही है, यहाँ पे अगर हम ध्यान से देखेंगे ये सिंपली हमारा क्या आ रहा है, कुछ रेशियो टाइप आ रहा है, है ना। यहाँ पे ये क्या आ रहा है, हमारा रेशियो आ रहा है, ठीक है ना। वैसे ओमेगा पर सेकंड में एक्सप्रेस किया जाता है, हम यहाँ ध्यान से देखेंगे it's not exactly unitless, इसको बिल्कुल यूनिटलेस मत समझ लेना। यहाँ पे बस यूनिट किससे नहीं डिपेंड, किस पे डिपेंड नहीं कर रही है, सेंटीमीटर पे नहीं डिपेंड कर रही है, क्योंकि ये भी सेंटीमीटर स्क्वायर में, ये भी सेंटीमीटर स्क्वायर में, वो कट जाएगा। वैसे टाइम पीरियड के रेसिप्रोकल है, टाइम पीरियड अगर सेकंड में है तो ओमेगा पर सेकंड में होता है, यूनिटलेस नहीं है, ठीक है ना। याद रखना कहीं यूनिटलेस लिखा हो एग्जाम में, या मैं यूनिट पे इंडिपेंडेंट है ये बोलना ज्यादा बेहतर रहेगा रेदर देन यूनिटलेस बोलना, ठीक है। तो ओमेगा आ जाएगा ये पर सेकंड, ठीक है ना, इसकी यूनिट होती है, ठीक है। अगर हम ध्यान से देखें ये मेरा ओमेगा आ गया, तो टाइम पीरियड कितना आएगा, two pi by omega, two pi by omega, तो यहाँ से आ जाएगा टू डिवाइडेड बाय और two pi by divided by omega, यानी कि रूट फाइव इंटू टू, तो four pi divided by root five, four pi divided by root five, यानी कि ये वाला आंसर अपना करेक्ट है, ठीक है ना। यूनिट कन्वर्ट नहीं करी है, ये बात समझ में आई है ना आप लोगों को, ऐसा क्यों किया है, यूनिट का कन्वर्जन यहाँ पे क्यों नहीं किया गया है, ये जरूरी है समझना हमारे लिए, क्योंकि यूनिट कैंसिल आउट हो रही है, ठीक है। Okay, starting from mean position the distance covered by a particle executing SHM in half time period is equals to, ठीक है। अगर आप ध्यान से देखोगे यहाँ पे वो क्या कह रहा है कि हमारा हाफ टाइम पीरियड में कितना डिस्टेंस कवर करेगा starting from the mean position. तो कोई ऑब्जेक्ट यहाँ से स्टार्ट कर रहा है, ठीक है ना, और वो मान लो पहले इधर जा रहा है, फिर इधर जा रहा है, फिर इधर जा रहा है, तो ये कंप्लीट टाइम पीरियड होता है, है ना। This is complete time period. आप कहाँ से शुरू कर रहे हो, x is equals to zero से शुरू कर रहे हो, फिर आप x is equals to plus a पे आ रहे हो, और फिर x is equals to zero पे आ रहे हो, फिर x is equals to minus a पे आ रहे हो, यानी कि आप ऐसे जा रहे हो, फिर ऐसे जा रहे हो, फिर ऐसे जा रहे हो, और फाइनली ऐसे आ रहे हो, ठीक है ना। वो अलग-अलग लाइन में दिखाया, वैसे वो एक ही लाइन में करेगा, लीनियर मोशन है, ऐसे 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 ऑसिलेट करेगा। तो पहले आप यहाँ से यहाँ जाओगे, फिर यहाँ से यहाँ आओगे, फिर पीछे जाओगे, फिर इधर आओगे। तो आप याद रखना जितना जीरो से ए जाने में लगेगा टाइम, उतना ही ए से जीरो आने में, उतना ही जीरो से माइनस ए जाने में और माइनस ए से जीरो आने में। यानी कि, कि एक ऑसिलेशन को मैं चार भागों में तोड़ सकता हूँ। पहला भाग, पहला पार्ट जीरो से ए जाना, फिर ए से जीरो आना, फिर जीरो से माइनस ए जाना, फिर माइनस ए से जीरो आना। तो यानी मोशन चार इक्वल एक जैसे सिमेट्रिक पार्ट्स में तोड़ दिया जाए तो टोटल टाइम कितना लगता है, यहाँ से यहाँ जाके, यहाँ से यहाँ जाके, यहाँ से यहाँ जाके, यहाँ से यहाँ जाने में टी। तो टी क्या है मेरा, अगर आप ध्यान से देखोगे ये मेरा टाइम पीरियड है, और मोशन कितने पार्ट्स में तोड़ा गया है, ठीक है ना, चार पार्ट्स पे, यानी कि जीरो से ए और ए से वापस ज़ीरो आने में जो टाइम लगेगा वो कितना लगेगा आप देख सकते हो, है ना? कितना लगेगा? आधा टाइम लगेगा, क्योंकि ये हाफ़ मोशन हो गया, यानी कि यहाँ तक आने में टाइम टी बाई टू लगेगा, ठीक है? यहाँ से यहाँ जाने में टी बाई फोर, वापस आने में टी बाई फोर, पीछे टी बाई फोर, वापस आने में टी बाई फोर, ज़ीरो से ए में टी बाई फोर, ए से ज़ीरो में टी बाई फोर, ज़ीरो से माइनस ए में T by four, minus A से ज़ीरो में टी बाई फोर। इसको हम लिख देते हैं ज़ीरो से ए में जाने में यहाँ पे टाइम लगेगा टी बाई फोर, ए से वापस ज़ीरो आने में टाइम लगेगा टी बाई फोर, फिर ज़ीरो से माइनस ए में जाने में टाइम लगेगा टी बाई फोर, फिर माइनस ए से ओ पे आने पे या ज़ीरो पे आने में टाइम लगेगा टी बाई फोर। आप इन सभी को ऐड कर दोगे तो टोटल टाइम टी लगेगा। बट अब हम सिर्फ आधा मोशन कर रहे हैं, यहाँ से यहाँ जा रहे हैं, यहाँ से यहाँ जा रहे हैं। उसने यही बोला है, वो कह रहा है starting from mean position then distance covered by the particle executing SHM in half time period. Half time period का मतलब है यहाँ से आगे जाके वापस आने में आप यहाँ आ जाओगे, है ना? हाफ़ टाइम पीरियड में वापस यहाँ आ जाओगे तो कितना डिस्टेंस कवर करोगे? ए प्लस ए यानी कि टू ए। तो डिस्टेंस कवर्ड कितना आ जाएगा? पहले आप ज़ीरो से ए जाओगे, है ना? तो डिस्टेंस कवर्ड कितना आ जाएगा? दो बार आप ए कवर कर रहे हो, पहले ज़ीरो से ए जा रहे हो, फिर ए से ज़ीरो आ रहे हो, तो डबल आप डिस्टेंस कवर कर रहे हो, यानी कि टू ए, यानी कि ट्वाइस ऑफ़ एम्पलीट्यूड। तो यानी कि हाफ़ टाइम पीरियड में जो डिस्टेंस आप कवर करोगे वो टू टाइम्स दी एम्पलीट्यूड हो जाएगा, ये हम देख सकते हैं, ठीक है ना? इसको हम कंसीडर कर सकते हैं। कंप्लीट में कितना होता है, अगर बोलता है कंप्लीट टाइम पीरियड में, तो ज़ीरो से ए, ए, ए से ज़ीरो, फिर ए, टू ए हो गया, पीछे गए, फिर ए हो गया, फिर वापस आए, ए हो गया, यानी कि एक कंप्लीट टाइम पीरियड में आप फोर ए कवर करते, कंप्लीट टाइम पीरियड में फोर ए डिस्टेंस कवर करते, हाफ़ टाइम पीरियड में टू ए करोगे, ठीक है। एक और इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, ये भी प्रीवियस ईयर का सवाल है, आप इसको भी ध्यान से देखना, इंपॉर्टेंट सवाल है। यहाँ कह रहा है a particle is executing SHM along a straight line. Its velocity at a distance x1 and x2 from the mean positions are v1 and v2. Its time period is. So यहाँ पे हम लोगों को क्वेश्चन में क्या कह रहा है, एक पार्टिकल एग्जीक्यूट कर रहा है SHM और यहाँ पे दो स्पीड दी है अलग अलग पोजीशंस पे, यानी कि हमें यहाँ फॉर्मूला यूज करना है v का, है ना। मैं लिख सकता हूँ v1 is equals to omega root a square minus x one square और v2 दूसरी स्पीड को क्या लिख सकते हैं, omega a square minus x two square. अलग अलग पोजीशन पे अलग अलग स्पीड होगी और हमें टाइम पीरियड का फाइनली हमें एक्सप्रेशन यहाँ पे निकालना है, ठीक है ना। तो यहाँ पे क्या कर सकते हैं, अगर हम ध्यान से देखेंगे, मैं यहाँ पे स्क्वायर कर देता हूँ इक्वेशन का, तो यहाँ we one square क्या आ जाएगा, आप देख सकते हो omega square a square minus omega square x one square. ऐसी we to square को हम क्या लिख सकते हैं, omega square a square minus omega square x two square. Just square किया बेटा, स्क्वायर करोगे अंडर रूट हट जाएगा, ओमेगा स्क्वायर को मल्टीप्लाई कर देना, यहाँ भी ऐसी कर देना, आ जाएगा ये, ठीक है ना।
अब हम लोगों को एक्चुअली यहाँ से ओमेगा कैलकुलेट करना है। हमें यहाँ से क्या कैलकुलेट करना है? ओमेगा कैलकुलेट करना है। ऐसे में हम सब्ट्रैक्ट कर देते हैं। ऊपर वाली इक्वेशन में से नीचे वाली को या नीचे वाली में से ऊपर वाली को, जो भी सही लगे आप सब्ट्रैक्ट कर दो। मान लो मैं ऊपर वाली में से नीचे वाली को सब्ट्रैक्ट कर रहा हूँ तो क्या आ जाएगा? V one square minus V two square. ऊपर वाली में से नीचे को सब्ट्रैक्ट किया मतलब ये माइनस हो गया, ये माइनस हो गया, ये प्लस हो गया। तो ऊपर वाली में से नीचे को माइनस करोगे तो ये दोनों कट जाएँगे, यानी कि ये तो कट गया। ऊपर बचा मेरा minus omega square x one square, नीचे बचा plus omega square x one square, यानी कि मैं ऐसे लिख सकता हूँ omega square x two square minus omega square x one square. नीचे ये बचा है ना, नीचे वाला पॉजिटिव हो गया ना, सब्ट्रैक्ट किया आपने, ठीक है ना। अब क्या बना अगर हम ध्यान से देखेंगे, यहाँ से ओमेगा स्क्वायर कॉमन ले सकते हो और यहाँ से बचेगा x two square minus x one square, यानी कि ओमेगा स्क्वायर का फॉर्मूला क्या आ जाएगा, इस पे डिवाइड कर दो, ये v one square minus v two square है, इसको इससे डिवाइड कर दो, यहाँ से आया x two square minus x one square. तो यहाँ से जो मेरी ओमेगा की वैल्यू आ जाएगी वो under root of v one square minus v two square x two square minus x one square आ जाएगा, ठीक है ना। और फिर आप टाइम पीरियड का फॉर्मूला निकाल लो, टाइम पीरियड हो गया two pi divided by omega, है ना, डिवाइडेड बाय ओमेगा है इसलिए रेसिप्रोकल हो गया इसका, ऊपर आ जाएगा यहाँ से x two square minus x one square, नीचे आ जाएगा v one square minus v two square. और फिर ये ऑप्शन आप चेक कर लो, ठीक है, क्या ये ऑप्शन है x two square minus x one square divide by v one square minus v two square, पहला ही ऑप्शन है, ठीक है ना। इसके अलावा ये भी लिख सकता था x one square minus x two square और v two square minus v one square, मतलब आप नेगेटिव साइन कॉमन ले सकते हो ऊपर नीचे, तो यहाँ वन और टू और यहाँ टू और वन लिख सकते हो, तो भी सेम ही ऑप्शन है, पर ऐसा ऑप्शन और कोई दिया नहीं हुआ, यही हमारा फाइनल ऑप्शन होगा। This is the final answer, correct answer. Okay, clear है? देख सकते हो, बहुत बहुत आपको तसल्ली से ऐसे क्वेश्चंस करने होते हैं, मतलब पैनिक नहीं होना है, घबराना नहीं है, बिंदास करने हैं ऐसे क्वेश्चंस। घबरा मत जाना वहाँ क्वेश्चन देख के कि बड़ा लंबा क्वेश्चन है, बहुत बड़ा सा सवाल है सर, पता नहीं कैसे होगा। अरे नहीं, कॉन्फिडेंस रखो। जब ये क्वेश्चन आया था एग्जाम में काफी बच्चे नर्वस हो गए थे, पता नहीं कैसे होगा। हाँ, बट जिनकी प्रैक्टिस अच्छी थी वो न घबराए नहीं, पेशेंस रखे, उन्होंने दोनों इक्वेशन लिखी, उनको समझ में आया भाई अगर मैंने ओमेगा निकाल लिया तो टाइम तो निकल ही जाएगा। तो ट्रिक भी यही है, इस क्वेश्चन को करने का सही तरीका भी यही है कि आप किसी तरीके से ओमेगा निकाल लो। मैंने भी वही को सोचा, मैंने इस इक्वेशंस को देखा, स्क्वायर किया, यही जरिया है, स्क्वायर करोगे तभी कुछ ना कुछ आपको मिलेगा। मैंने इक्वेशन का स्क्वायर किया और ओमेगा निकालने की ही कोशिश की है, ओमेगा निकाल लिया, फिर टाइम पीरियड आ गया। तो ऐसे क्वेश्चन में जहाँ टाइम पीरियड पूछा है वहाँ हमारी अप्रोच ये होनी चाहिए किसी तरीके से ओमेगा निकाल ले, वही अप्रोच यहाँ लगाई है मैंने, किसी तरीके से ओमेगा निकाल लूँ, चाहे तो लिख लूँ। ऐसे सवालों में जहाँ टाइम पीरियड निकालना हो कोशिश होनी चाहिए ओमेगा निकाल लो, वही करा है हमने यहाँ भी, ठीक है।
The phase difference between the displacement and acceleration of a particle in SHM. देखो बहुत ही आसान सवाल है। अगर आप पोजीशन की बात करो, आप पोजीशन को लिखते हो ए साइन ओमेगा टी, मान लो ये जनरल इक्वेशन लिखी, तो एक्सेलरेशन का फॉर्मूला आता है minus omega square A sine omega t, है ना। आप देख सकते हो क्योंकि हमें पता है एक्सेलरेशन क्या है, माइनस ओमेगा स्क्वायर एक्स है, यही तो हमने पढ़ा है। तो आप देख सकते हो ये पोजीशन है या एक्सेलरेशन है। एक साइन है, दूसरा माइनस साइन है। साइन और माइनस साइन में क्या फेज डिफरेंस है हमने देखा था। आप माइनस साइन ओमेगा टी को पता है क्या लिख सकते हो, माइनस साइन ओमेगा टी को आप क्लियरली लिख सकते हो sine omega t plus pi, ये लिख सकते हो। आप कंपेयर करो इसको साइन ओमेगा टी से, दोनों के फेज को कंपेयर करो, मतलब आप एक्सेलरेशन को ये लिख सकते हो, आप एक्सेलरेशन को लिख सकते हो omega square A sine omega t plus pi. अब आप कंपेयर करो दोनों के फेज को, यहाँ यहाँ साइन है या माइनस साइन है, यानी कि इनके बीच में पाई का फेज डिफरेंस है। साइन का ग्राफ अगर ऐसे है तो माइनस साइन का ग्राफ ऐसे है, इन दोनों के बीच में जो फेज डिफरेंस है वो पाई का है। ऐसा लगता है एक वेव को पीछे की तरफ पाई डिस्टेंस से खींच दिया गया है, ये हमने लास्ट क्लास में भी डिस्कस किया था। यानी कि अगर आप इन दोनों के फेज को कंपेयर करो, इसका फेस है ओमेगा टी प्लस जीरो, इसका ओमेगा टी प्लस पाई, तो यानी कि इन दोनों का जो फेज डिफरेंस है, एक्सेलरेशन का फेज आगे है, एक्सेलरेशन पाई से आगे है, फेज डिफरेंस कितना है इनके बीच में, पाई का, ठीक है। तो इनके बीच में फेज डिफरेंस हो गया हमारा पाई रेडियन, ठीक है। एक omega t sine omega t की इक्वेशन, दूसरी minus sine omega t की। देखो यहाँ पे आपसे ग्राफ पूछा गया है, वो पूछ रहा था oscillation of a body on a smooth horizontal surface is represented by this equation x is equals to a sin omega t, where x is displacement at time t, omega is frequency of oscillation. Which of the following graph shows correctly the variation of acceleration and position? ये ग्राफ हमने थोड़ी देर पहले बनाया था ना, एक्सेलरेशन और पोजीशन का ग्राफ बनाया था ना, नेगेटिव स्लोप वाला हमारा ग्राफ आया था, स्ट्रेट लाइन आया था, हमने ये ग्राफ अभी डिस्कस किया था थोड़ी देर पहले। एक्सेलरेशन वर्सेस पोजीशन का ग्राफ इस इक्वेशन से स्ट्रेट लाइन आएगा, है ना, जिसका स्लोप माइनस ओमेगा स्क्वायर होगा। यही ग्राफ आपसे यहाँ पूछा गया है ना, तो कुछ खास तो मुश्किल नहीं पूछ लिया इसने। यहाँ पे अगर x is equals to a sine omega t दे रखा है आपको इक्वेशन में, या cos omega t दे रखा हो, फर्क ही नहीं पड़ता। साइन की जगह cos भी दिया होता, दोनों एसएचएम की ही इक्वेशन है, आपको याद रखना है ग्राफ यही बनेगा। तो इस इक्वेशन से कुछ लेना देना ही नहीं था, आपका ग्राफ यही बनेगा। यहाँ पे अगर आप a versus x बना रहे हो तो आप यही ग्राफ बनाओगे। Average velocity of a particle executing SHM in one complete vibration. तो अगर आप बात करो वेलोसिटी की, तो वेलोसिटी की इक्वेशन क्या बनी, मान लो omega a cos omega t, ऐसी इक्वेशन हमने देखी थी। अगर x की इक्वेशन है a sin omega t, तो हम ऐसे लिख सकते हैं, याद है। तो एवरेज वेलोसिटी पूछे, average acceleration, sorry average velocity पूछे एवरेज एक्सेलरेशन पूछे, एवरेज पोजीशन पूछे, आप याद रखना हम साइन का ग्राफ ऐसे बनाते हैं, है ना। ये हमारा साइन का ग्राफ है। अगर हम साइन ओमेगा टी के ग्राफ की बात करें वो ऐसा होता है। अगर हम कॉस के ग्राफ की बात करें तो वो कुछ इस तरीके से होता है। ये कॉस ओमेगा टी का ग्राफ होता है, ठीक है ना। तो साइन का ग्राफ बोले, कॉस का ग्राफ बोले, माइनस साइन का ग्राफ बोले, एक कंप्लीट साइकिल को देखो, यहाँ पे एक कंप्लीट साइकिल को देखो, यहाँ से लेके यहाँ तक, इसमें जितनी वैल्यू आपकी पॉजिटिव है उतनी ही नेगेटिव है, जितनी आपकी वैल्यू पॉजिटिव है उतनी नेगेटिव है। एक तरीके से इसका एरिया चाहिए हमें। तो अगर हम ध्यान से देखें इसकी जो जितनी पॉजिटिव वैल्यू है उतनी नेगेटिव है, तो इसका एरिया जीरो है, यानी कि कुछ एवरेज वैल्यू जब आप कैलकुलेट करते हो वो जीरो आती है। वैसे ही आप कॉस में भी देख सकते हो, यहाँ से लेके यहाँ तक, ठीक है ना, आपका यहाँ पे पॉजिटिव वैल्यू है, यहाँ पॉजिटिव है और नीचे नेगेटिव है। इन दोनों को जोड़ो इसके साथ तो जितना पॉजिटिव होगा ओवरऑल उतना नेगेटिव होगा, यानी कि एवरेज साइन की वैल्यू, साइन जाता है वन से माइनस वन के बीच में ऑसिलेट करता है, तो average value of sine, average value of cosine एक कंप्लीट साइकिल में, यानी कि अगर आप average value of sine omega t कह रहे हैं, ठीक है ना, या फिर average value of cos omega t कह रहे हैं, ठीक है ना, ये सिंबल किसके लिए है, एवरेज के लिए। ये सिंबल क्या बता रहा है आपको, कौन सी वैल्यू की बात की जा रही है, एवरेज। तो आप एवरेज वैल्यू चाहे साइन ओमेगा टी की बात करें या कॉस ओमेगा टी की बात करें, in one cycle, in one cycle ये हमेशा ही क्या आएगी, जीरो आएगी। और आपको पता है यहाँ पे वेलोसिटी या पोजीशन या एक्सेलरेशन ही क्यों ना हो, चाहे आप एक्सेलरेशन की ही क्यों ना बात करो, ये सब एक कंप्लीट साइकिल में जीरो आएँगे। इन सभी की value, average position, average velocity, average acceleration in one cycle, अगर आप इन सभी को एक साइकिल पे निकालेंगे, क्योंकि सभी साइन कॉस पे डिपेंड कर रहे हैं, वो जीरो ही होगी। आ रहा है समझ में? इन सभी की वैल्यू एक कंप्लीट साइकिल में क्या होगी, जीरो, क्योंकि जितना ऊपर कर्व जा रहा है उतना ही नीचे जा रहा है, तो फर्क नहीं पड़ता। यहाँ पे अगर आप एवरेज वैल्यू निकाल रहे हो तो वो जीरो ही आएगी, तो इसका आंसर क्या आ जाएगा, जीरो। एनर्जी इन एसएचएम, ठीक है ना। एनर्जी को डिस्कस करने से पहले एक चीज और हमें डिस्कस कर लेनी चाहिए। हमने पोजीशन का एक पोजीशन वेलोसिटी का एक रिलेशन पढ़ा था, अगर आपको याद हो, वेलोसिटी वर्सेस पोजीशन। कभी-कभी इसका ग्राफ भी पूछ लेता है, ठीक है ना, कभी-कभी इसके बीच के ग्राफ पे भी सवाल बना देता है। यानी कि अगर हम वेलोसिटी को ध्यान से देखें, ये होता है omega under root A square minus X square. मैं इसके इक्वेशन को थोड़ा तरीके से आपको लिख के दिखाता हूं और फिर बताता हूं ये इक्वेशन कैसी है। आप स्क्वायर कर लो बोथ साइड, तो ये आ जाएगा v square is equals to omega square A square minus X square. Omega square को आप डिवाइड कर दो तो v square divided by omega square, यहां से आ जाएगा A square minus X square.
ठीक है ना? फिर आप एक्स स्क्वायर को लेफ़्ट साइड ले जाओ तो यहाँ से इक्वेशन आ जाएगी v square divided by omega square plus x square is equals to a square. अब दोनों साइड ए स्क्वायर से डिवाइड कर दूँ, देख लो स्टेप बाय स्टेप कर रहा हूँ, दोबारा देख लो, जल्दबाजी ना लगे इसलिए मैं फिर से तीनों स्टेप बताता हूँ। पहले स्टेप में मैंने स्क्वायर किया तो ये इक्वेशन आ गई, फिर मैंने ओमेगा स्क्वायर को यहाँ डिवाइड कर दिया तो क्या बचा a square minus x square. अगले स्टेप में मैं एक्स स्क्वायर को लेफ़्ट साइड ले गया तो ऐड हो गया। अगले स्टेप में मैं क्या कर रहा हूँ, चौथे स्टेप में मैं क्या कर रहा हूँ, ए स्क्वायर से डिवाइड कर रहा हूँ बोथ साइड। इस ए स्क्वायर को आप दोनों साइड डिवाइड करोगे तो यहाँ वन बचेगा और लेफ़्ट साइड क्या बचेगा, omega square a square plus x square divided by a square is equals to one. ये ये जनरल इक्वेशन है एलिप्स की, उसको सेटिस्फाई करेगा। एलिप्स एलिप्स की जनरल इक्वेशन क्या होती है, अगर हम एलिप्स की बात करें, एलिप्स की जनरल इक्वेशन ऐसी होती है, वाई स्क्वायर बाय मान लो b square plus x square by मान लेते हैं कुछ small a square is equals to one, ठीक है ना। वो एलिप्स जो सेंटर से पास करे उसकी ये जनरल इक्वेशन होती है, यानी कि यहाँ पे मेरा एलिप्स बनता है। एलिप्स कैसा नजर आएगा यहाँ पे, ये कुछ ऐसा हो सकता है, ठीक है ना, या फिर एलिप्स कैसा हो सकता है मेरा, ऐसा भी हो सकता है, ठीक है ना, डिपेंड करता है। एलिप्स ऐसा कब दिखेगा, ये मेरी वाई एक्सिस है, ये मेरी एक्स एक्सिस है, आप देख सकते हो ये डिस्टेंस बी कहलाता है और यहाँ से यहाँ तक का डिस्टेंस ए, यानी कि ऐसा एलिप्स तब बनेगा जब बी ए से बड़ा हो और ऐसा एलिप्स कब बनेगा जब ए बी से बड़ा हो, ठीक है ना। ये एलिप्स तब बनेंगे, है ना। इस केस में ये मेरा ए है डिस्टेंस और यहाँ से यहाँ तक का डिस्टेंस मेरा बी है, तो दोनों एलिप्स बन सकते हैं। तो ये इक्वेशन एलिप्स जैसी है, यहाँ y की जगह v है बस। आप कंपेयर करो अपनी इक्वेशन को, यहाँ पे y की जगह जस्ट v है, यहाँ पे क्या बना है v square divided by omega a का होल स्क्वायर, आप ऐसे लिख सकते हो, plus x square divided by a square is equals to one. इस इक्वेशन को जल्दी याद करना चाहते हो तो बहुत आसान है, पता है एक्चुअली ये इक्वेशन क्या बन रही है, ये इक्वेशन बन रही है v square by v max का स्क्वायर, यानी कि v max मतलब वेलोसिटी का एम्पलीट्यूड ओमेगा यही होता है, plus x square by amplitude का स्क्वायर, है ना, यानी कि एक्स मैक्स का स्क्वायर, एक्स की जो मैक्सिमम वैल्यू है उसका square is equals to one. ये तो बहुत आसान इक्वेशन है, देखो ध्यान से, बिना बिना इसको सॉल्व करे मैं वो इक्वेशन एक ही स्टेप में लिख सकता था। देख रहे हो ध्यान से, ये इक्वेशन बहुत आसान है, v square by v max का square, x square by x max, v max होता है ओमेगा ए, एक्स मैक्स होता है ए, है ना। तो अब अगर आपका यहाँ पे इफ, ठीक है ना, v max मतलब ओमेगा ए अगर ए से बड़ा है, और ये तभी हो सकता है अगर ओमेगा वन से बड़ा हो, ये तभी हो सकता है अगर ओमेगा वन से बड़ा हो, उस केस में मेरी वाई एक्सिस पे एलिप्स ऐसे बनेगा, उस केस में ऐसा एलिप्स बनेगा। ये मेरी वेलोसिटी एक्सिस है, ये मेरी पोजीशन है। इस पॉइंट को आप बोलोगे ए, इस पॉइंट को माइनस ए, इस पॉइंट को आप ऊपर वालों को बोलोगे ओमेगा ए, नीचे वाले को माइनस ओमेगा ए।
ठीक है ना? ऐसा ग्राफ बनेगा। और अगर उल्टा हो गया, है ना? अब ऐसा भी हो सकता है, अगर मेरा इफ़, ठीक है ना, ये तो पहले वाला केस हो गया ना, इसको थोड़ा सेपरेट कर देते हैं, तो ये तो हमारा पहले वाला केस हो गया, इसको अलग कर देते हैं। सेकंड केस ये हो सकता है कि ओमेगा मेरा वन से छोटा हो जाए। ओमेगा मेरा वन से अगर छोटा हो गया ना बेटा, तो ओमेगा ए हमारा ए से छोटा हो जाएगा, ठीक है ना। अगर ओमेगा को मैं वन से, ए को मैं वन से छोटे नंबर से मल्टीप्लाई करता हूं तो वो ए से छोटा हो जाता है, ए को वन से बड़े नंबर से मल्टीप्लाई करता हूं तो वो वन से बड़ा हो जाता है, ए से बड़ा हो जाता है एक्चुअली। तो अगर आप यहाँ पे ग्राफ देखोगे तो ऐसा ग्राफ बनेगा, ये A minus A omega A minus omega A, ये तब है, ये वेलोसिटी, ये एक्स, ये तब है जब मेरा ओमेगा ए ए से छोटा हो, है ना। तो अंडे जैसा ये ग्राफ कुछ बन रहा है, आप देख सकते हो। इस ग्राफ की शेप पूछे तो एलिप्स है, इस ग्राफ की शेप पूछे तो एलिप्स है, इसकी शेप पूछ सकता है आप लोगों से किस शेप में बनेगा, तो आपसे शेप पूछी जाए तो एलिप्टिकल शेप या एलिप्स, है ना, एलिप्स, एलिप्टिकल शेप, ऐसा कुछ आपको वर्ड यूज कर दे तो घबराने का नहीं, बहुत आसान है। Velocity position, acceleration position straight line आया था, वेलोसिटी पोजीशन यहां से एलिप्स आया, ठीक है ना, वेलोसिटी पोजीशन एलिप्स आया, एक्सेलरेशन पोजीशन यहां पे स्ट्रेट लाइन आया था, ठीक है ना। I think ये अच्छे से समझ में आ गया होगा। सो सो फार हम लोगों ने एक्सेलरेशन पोजीशन पे भी चर्चा की है, हम लोगों ने फेज डिफरेंस को भी अच्छे से समझा है, हमने बहुत सारे क्वेश्चंस किए टाइम पीरियड से रिलेटेड, एम्पलीट्यूड से रिलेटेड, ठीक है ना। ओके, अब आगे बढ़ने की बारी, अब हम लोग थोड़ा और आगे चर्चा को बढ़ाएंगे। अब जो इंपॉर्टेंट टॉपिक हम लोग शुरू करने वाले हैं वो एनर्जी से रिलेटेड चर्चा है, एनर्जी इन एसएचएम, ठीक है ना, इंपॉर्टेंट चर्चा है एनर्जी के, ठीक है। अब अगर आप ध्यान से देखो कि आप पोजीशन को तो आप लिख सकते हो, मान लो ए साइन ओमेगा टी, हमने ये मान लिया, फाई को जीरो मान के चल रहे हैं, तो वेलोसिटी को आपने बोला था A omega cos omega T, लिखा था ना आप लोगों ने, इस तरीके से ही एक्सप्रेस किया था, ठीक है। अगर मैं आपसे पूछूं काइनेटिक एनर्जी क्या होगी तो आप क्या लिखोगे, सोचो काइनेटिक एनर्जी के बारे में सोचो, काइनेटिक एनर्जी क्या होगी अगर काइनेटिक एनर्जी पे डिस्कशन किया जाए तो काइनेटिक एनर्जी को आप क्या लिख सकते हो, सोचो। काइनेटिक एनर्जी का फॉर्मूला क्या होता है जनरली? सर काइनेटिक एनर्जी बहुत आसान होती है, मास की kinetic energy half M V square होती है, यही तो होती है, तो इसमें तो कोई मुश्किल ही नहीं है काइनेटिक एनर्जी, ये तो बच्चे वाली बात है, बस वी की वैल्यू डाल दो, यानी कि यहां से बन जाएगा half M A square omega square cos square omega T. ये बन गई मेरी काइनेटिक एनर्जी, ठीक है ना। ये क्या बन गई मेरी काइनेटिक एनर्जी बन गई, है ना। ये तो बहुत आसान है। तो ऐसे ही पोटेंशियल एनर्जी भी निकाल लेंगे हम, ठीक है ना। ऐसे ही हम क्या निकाल लेंगे, पोटेंशियल एनर्जी निकाल लेंगे। चलो पोटेंशियल एनर्जी को भी देख लेते हैं। तो यहाँ पे अब हम पोटेंशियल एनर्जी पे भी डिस्कशन कर लेते हैं। पोटेंशियल एनर्जी मैं पीई से लिख देता हूँ, है ना। ये कितनी हो जाएगी, इसका क्या होता है, स्प्रिंग मास सिस्टम की पोटेंशियल एनर्जी होती है हाफ के एक्स स्क्वायर, यही होती है ना। तो आप बोलोगे हाफ के एक्स की जगह डाल दो ये, यानी कि A square sine square omega T.
यही बन गई, है ना? यही तो बन गई हमारी। अच्छा अगर हम ध्यान से देखें, ये दोनों थोड़ी अलग अलग लग रही है देखने में, है ना? ये कॉस पे डिपेंड कर रही है, ये साइन पे। यहाँ कुछ एम ए है, यहाँ कुछ के है। बट एक्चुअली तो ये ऑलमोस्ट सेम जैसी है, पता है क्यों? क्योंकि हम जानते हैं ओमेगा था क्या? याद है? Omega root K by M था। ओमेगा क्या था हमारा? रूट के बाई एम था। तो यहाँ पे हम ओमेगा की वैल्यू डाल सकते हैं। यहाँ पे हम ओमेगा स्क्वायर की जगह के बाई एम डाल सकते हैं। Omega root K by M था तो यहाँ पे इसको डाल दो। यानी कि ये आ जाएगा half M A square K by M cos square omega T, ये डाल देते हैं, ठीक है। एम से एम यहाँ पे कैंसिल हो जाएगा, तो यहाँ से आ जाएगा half K A square cos square omega T, ठीक है। और potential energy half K A square sine square omega T. तो यहाँ पे दोनों एनर्जीज को यहाँ पे देखते हैं, दोनों एनर्जीज को यहाँ कंपेयर करते हैं। तो यहाँ पे अगर हम काइनेटिक एनर्जी की बात करें तो वो कितनी आ रही है, हाफ के ए स्क्वायर, ये आ रही है हमारी half K A square cos square omega T. और पोटेंशियल एनर्जी की अगर हम बात करें तो ये आ रही है मेरी half K A square sine square omega T, ठीक है। काइनेटिक एनर्जी, पोटेंशियल एनर्जी, क्या फर्क है? एक कॉस पे डिपेंड कर रही है कॉस स्क्वायर पे, दूसरी साइन स्क्वायर, ठीक है। क्या ग्राफ बना सकते हैं इसका? मजेदार इंटरेस्टिंग सा ग्राफ बनेगा, दोनों ही टाइम पे डिपेंड कर रही है, एक साइन पे एक कॉस पे। अच्छा, काइनेटिक एनर्जी की मैक्सिमम वैल्यू ये हो गई, पोटेंशियल एनर्जी की मैक्सिमम वैल्यू हो गई, इसी को तो एम्पलीट्यूड कहते हैं। यानी कि मैक्सिमम काइनेटिक एनर्जी ये, मैक्सिमम पोटेंशियल एनर्जी ये, अरे मैक्सिमम वैल्यू दोनों की बराबर है, ऐसा ही होना चाहिए, एनर्जी का कंजर्वेशन होगा। यहाँ मैकेनिकल एनर्जी कंजर्व होती है स्प्रिंग मास सिस्टम में, मैकेनिकल एनर्जी थोड़ा वायलेट होगी, यहाँ पे ये तो कंजर्व होती है ना स्प्रिंग मास सिस्टम में। ये हमने वर्क एनर्जी में भी पढ़ा था, वर्क एनर्जी जब हम पढ़ रहे थे, वर्क पावर एनर्जी चैप्टर पढ़ रहे थे, वहाँ हमने स्प्रिंग की पोटेंशियल एनर्जी कंसीडर की थी, वहाँ भी हमने ऑसिलेशंस कंसीडर किए थे। मैकेनिकल एनर्जी कंजर्व है क्योंकि कोई भी यहाँ पे फ्रिक्शन फोर्स हमने माना नहीं है, काइनेटिक पोटेंशियल में पोटेंशियल काइनेटिक में कन्वर्ट होती रहती है, ठीक है ना। तो अगर आप ध्यान से देखोगे, यहाँ पे अगर आप ग्राफ बनाओगे, ठीक है ना, अगर आप यहाँ पे ग्राफ बनाओगे तो ग्राफ कैसा नजर आएगा। अगर आप ग्राफ को कंपेयर करोगे, दोनों ग्राफ को बनाते हैं, ठीक है ना, तो सबसे पहले किसका ग्राफ बनाया जाए, सबसे पहले जो ग्राफ बनाया जाएगा वो बनाया जाता है, चलो काइनेटिक एनर्जी का बना लेते हैं, ठीक है, काइनेटिक एनर्जी का बना देते हैं। तो मैं यहाँ पे काइनेटिक एनर्जी का ग्राफ दिखाता हूँ और काइनेटिक एनर्जी को मैं ग्रीन कलर से दिखा रहा हूँ, ठीक है। चलो कुछ बातें याद रखें, अगर आप यहाँ ग्राफ दिखाने की कोशिश कर रहे हैं तो आपको कॉस का ग्राफ याद होना चाहिए। आप जानते हो कॉस ओमेगा टी का ग्राफ कैसा होता है, कॉस ओमेगा टी और टी, कॉस ओमेगा टी का अगर आप ग्राफ देखते हो तो इसका ग्राफ ऐसा होता है, कॉस ओमेगा टी का ग्राफ इस तरीके से होता है, है ना, यही ग्राफ होता है ना, इस तरीके से होता है। बट अगर आप कॉस स्क्वायर के ग्राफ की बात करो, ठीक है, अगर आप बात करोगे नहीं अब हम इसका स्क्वायर करना चाहते हैं तो ग्राफ कैसा होगा, यानी कि कॉस स्क्वायर ओमेगा टी के ग्राफ की अगर आप बात करोगे तो वो कभी नेगेटिव नहीं हो सकता, क्योंकि आप स्क्वायर कर रहे हो। स्क्वायर करोगे तो नेगेटिव नहीं आ सकता। कॉस की वैल्यू पॉजिटिव नेगेटिव दोनों जाती है। ये प्लस वन से माइनस वन में जा रही थी। But cos square omega t की वैल्यू नेगेटिव थोड़ा ना जाएगी, है ना? तो यानी कि इसकी वैल्यू नेगेटिव नहीं जाएगी। यहाँ तक तो ठीक है है ना? यहाँ तक तो कुछ कुछ ऐसे ही दिखता है जैसे कॉस का दिखता है। तो वैसे अलग होता है बट ऑलमोस्ट ऐसे ही दिखता है बट ये नेगेटिव नहीं जाएगी, ये यहीं से ऊपर चली जाएगी। ठीक है ना? ऐसे, ठीक है ना? तो इसको थोड़ा सा स्मूथ तरीके से अगर हम बनाएँ वन सेकेंड तो ये ग्राफ ऐसे जा रहा है और यहाँ जाने के बाद ये ऊपर चला जाता है। तो ये कॉस का ग्राफ है, अगर हम देखें कॉस स्क्वायर का ग्राफ है है ना? तो ये ग्राफ कुछ इस तरीके से जाएगा, यानी कि यहाँ जाने के बाद एकदम से ऊपर राइज हो जाएगा, फिर ऊपर राइज हो जाएगा, नीचे नहीं जाएगा, इसकी कोई भी नेगेटिव वैल्यू नहीं होगी। और इसके पीरियड की बात करें तो आप देख सकते हो यहाँ पे पाई बाय टू ओमेगा, है ना, और यहाँ पे देखेंगे minus pi by two omega. इसका टाइम पीरियड भी रिड्यूस हो जाता है क्योंकि ये अपने आप को इस रिपीटेशन के बात कर रहा है, यानी कि हाफ, मतलब इसके टाइम पीरियड की बात करेंगे तो इसका जो टाइम पीरियड है ये कितना हो जाएगा, इसका टाइम पीरियड हो जाएगा पाई बाय ओमेगा, क्योंकि इसका टाइम पीरियड कितना था, कॉस का टाइम पीरियड कितना था, टू पाई बाय ओमेगा। इसका टाइम पीरियड आधा क्यों हो जाएगा, यहाँ पे ये कंप्लीट साइकिल थी, यहाँ पे अगर आप एक कंप्लीट साइकिल की बात करो तो वो इतनी ही है बस, इसके बाद ये रिपीट हो रहा है, इसके बाद ये रिपीट हो रहा है, यानी कि इसकी कंप्लीट साइकिल ये जो डिस्टेंस है ये कितना हो जाएगा आपका pi by pi by omega, ठीक है ना। किसका है ये, अगर हम ध्यान से देखेंगे cos square omega t, cos square omega t का टाइम पीरियड हाफ हो गया, यानी कि इसके टाइम पीरियड की बात करें, time period of cos square omega t लिखा है यहाँ पे, time period of cos square omega t, cos square omega t के टाइम पीरियड की अगर आप बात करोगे तो वो कितना हो जाएगा, कॉस का होता है टू पाई बाय ओमेगा, इसका होता है सिर्फ पाई बाय ओमेगा। अगर आप कॉस थीटा की बात करो तो टू पाई होता है, कॉस स्क्वायर थीटा की बात करोगे तो पाई होता है, ठीक है ना। ओमेगा लगा इसलिए बाय ओमेगा हो रहा है यहाँ पे, ठीक है ना। तो टाइम पीरियड इसका क्या हो गया, हाफ हो गया। टाइम पीरियड क्या हो गया इसका, अगर हम ध्यान से देखेंगे हाफ। तो अगर आपसे कोई बोले फ्रीक्वेंसी, ठीक है ना, तो फ्रीक्वेंसी कैसी हो जाएगी इसकी, ट्वाइस, इसकी फ्रीक्वेंसी डबल हो जाएगी। तो आपसे बोले टाइम पीरियड पे क्या फर्क पड़ेगा, आधा हो जाएगा, फ्रीक्वेंसी इसकी हो जाएगी डबल, क्योंकि frequency one by time period होती है, टाइम पीरियड आधा, फ्रीक्वेंसी डबल, ठीक है। ऐसे ही आप साइन के लिए कर सकते हो, सेम चीज आप साइन के लिए डिस्कस कर सकते हो जैसे आप कॉस के लिए कर रहे हो। साइन का भी अगर आप ग्राफ देखोगे तो अगर मैं डायरेक्टली बनाऊं यहां से sine square omega t versus t, तो ये ग्राफ भी आपका नीचे नहीं जाएगा, ये ग्राफ भी सिर्फ ऊपर ऊपर ही रहेगा। अगर आप इसके ग्राफ की बात करोगे तो ये ऐसे होता था, फिर नीचे जाता था, पर ये नीचे नहीं जाएगा, ऊपर रहेगा, फिर ऊपर रहेगा, फिर ऊपर रहेगा, यानी कि साइन स्क्वायर ओमेगा टी का भी ग्राफ ऐसे ही जाएगा।
ठीक है ना? तो यहाँ पे भी सेम ही चीज है, इसका टाइम पीरियड भी पाई बाय ओमेगा रहेगा। तो यहाँ पे टाइम पीरियड हाफ और फ्रीक्वेंसी डबल, दोनों में सेम चीज हो जाएगी। दोनों ग्राफ भी आप देख सकते हो अलग अलग बन रहे हैं, ठीक है। अब हम तैयार हैं, अब हम लोग इन दोनों के ग्राफ को डिस्कस कर सकते हैं। यानी कि सबसे पहले आप काइनेटिक एनर्जी की बात करो, काइनेटिक एनर्जी को डिस्कस करो। मान लो हम नेगेटिव टाइम लेते ही नहीं, पीछे जाते ही नहीं, हम सिर्फ पॉजिटिव डायरेक्शन में देख रहे हैं। तो मैं ग्राफ सिर्फ पॉजिटिव टाइम के लिए यहाँ बनाता हूँ, ठीक है ना। हम नेगेटिव टाइम के लिए देख ही नहीं रहे, टाइम को हम जीरो से ही स्टार्ट करते हैं। तो इस ग्राफ को सिर्फ पॉजिटिव एक्स एक्सिस पे बना रहा हूं मैं। यहाँ पे रख रहा हूं मैं अपनी एनर्जी, और एनर्जी में भी सबसे पहले मैं कौन सी एनर्जी कंसिडर कर रहा हूँ, काइनेटिक, ठीक है। सबसे पहले हम यहाँ पे डाल देते हैं काइनेटिक एनर्जी वर्सेस टाइम। कैसा ग्राफ था अगर आप ध्यान से देखोगे, कैसा ग्राफ था, कॉस स्क्वायर वाला, याद है? तो यानी कि ये ग्राफ यहाँ से शुरू होगा और इसकी मैक्सिमम वैल्यू हमें पता है, ठीक है। तो ये ग्राफ यहाँ से शुरू होगा, यहाँ जाएगा, फिर ऊपर चला जाएगा, फिर यहाँ जाएगा, फिर ऊपर चला जाएगा, फिर यहाँ जाएगा, फिर ऊपर चला जाएगा, यहाँ जाएगा, ऐसे होगा। तो अगर हम ध्यान से देखेंगे इसकी जो मैक्सिमम वैल्यू है वो कितनी थी, हाफ के ए स्क्वायर, इसका एम्पलीट्यूड ये था। कभी भी नीचे नहीं जा रहा क्योंकि इसका ग्राफ काइनेटिक एनर्जी का ग्राफ है, कॉस स्क्वायर ओमेगा टी पे डिपेंड कर रहा है। और अगर हम बात करें इसकी बात किसकी, पोटेंशियल एनर्जी की, तो वो जीरो से शुरू होगा, है ना। इसका साइन जैसा ग्राफ होगा, इसका ग्राफ इस तरीके से होगा जो जीरो से शुरू हो रहा है, जीरो से स्टार्ट कर रहा है। यानी कि अगर हम ध्यान से देखेंगे ये ग्राफ यहाँ से शुरू होगा और ये यहाँ पे जाके मैक्सिमम होगा, यहाँ पे मैक्सिमम होगा, यहाँ पे, यानी कि इसका ग्राफ ऐसा आएगा, ठीक है ना। आप देख सकते हो ये ग्राफ किसका आ गया, ये ग्राफ येलो वाला ग्राफ किसका है, पोटेंशियल एनर्जी का। देखो मैंने ग्रीन से काइनेटिक एनर्जी का बनाया और येलो से पोटेंशियल, दोनों की मैक्सिमम वैल्यू सेम ही है। ये कौन सा पॉइंट है, ये हो जाएगा पाई बाय टू ओमेगा, ये हो जाएगा आपका पाई बाय ओमेगा, ये होगा three pi by two omega, ये होगा आपका two pi by omega and so on, ठीक है ना। इस तरीके से आपको ये ग्राफ नजर आएगा। अब अगर आप इन दोनों एनर्जीज को जोड़ दो तो टोटल एनर्जी आ जाएगी। अगर आप टोटल एनर्जी की बात करो, है ना, हम टोटल मैकेनिकल एनर्जी की बात करें तो टोटल एनर्जी मैकेनिकल एनर्जी है ये, है ना। हम किसकी बात कर रहे हैं, मैकेनिकल की। तो टोटल एनर्जी मतलब टोटल मैकेनिकल एनर्जी की अगर हम बात करें तो आप बोलोगे काइनेटिक एनर्जी प्लस पोटेंशियल। आप इन दोनों को जोड़ सकते हो, हाफ के ए स्क्वायर तो कॉमन आ रहा है, आप दोनों को जोड़ो, हाफ के ए स्क्वायर तो दोनों में ही कॉमन है, बचा क्या ब्रैकेट में, sine square omega t plus cos square omega t. जो चाहिए था वही मिल रहा है। अगर आप ध्यान से देखोगे टोटल एनर्जी आपकी कांस्टेंट है, टाइम पे डिपेंड नहीं करेगी, क्योंकि sine square theta plus cos square theta होता है वन, यानी कि total mechanical energy half K A square है। तो टोटल मैकेनिकल एनर्जी हमारी हाफ के ए स्क्वायर है। ये मेरी टोटल मैकेनिकल एनर्जी आ गई, है ना आसान। तो यानी कि टोटल एनर्जी की अगर आपसे बोले ग्राफ बनाओ, यहाँ मैं पिंक कलर से टोटल एनर्जी को भी दिखा देता हूं, वो कांस्टेंट है, वो टाइम पे डिपेंड ही नहीं कर रही, वो कांस्टेंट है, वो पिंक कलर से दिखा दी। This is total energy.
ठीक है ना? तो टोटल एनर्जी ही इनका एम्पलीट्यूड है, ठीक है ना? यहाँ पे एक्चुअली क्या हो रहा है, रियलिटी में अगर हम ध्यान से देखें तो यहाँ पे हम स्प्रिंग मास सिस्टम को दिखाते हैं। तो यहाँ पे हम स्प्रिंग मास सिस्टम को इस तरीके से दिखा देते हैं कि लेटेस्ट से मैं स्प्रिंग मास सिस्टम को यहाँ पे ड्रॉ कर रहा हूँ और यहाँ पे मेरा स्प्रिंग है यहाँ पे कुछ, ठीक है ना? इस तरीके से मैंने अपना स्प्रिंग मान लिया और ये मान ली मेरी मीन पोजीशन है x is equals to zero और ये कहाँ तक जा सकता है? X is equals to plus a तक और कहाँ से आ सकता है? X is equals to minus a से आ सकता है। ऐसे ही आ रहा है ना? माइनस ए से प्लस ए के बीच में ये ऑसिलेट कर रहा है। तो हमने क्या सीखा है? हमने अभी तक ये सीखा है सो फार अगर हम यहाँ डिस्कशन करते हैं एनर्जीज की तो यहाँ पे मेरे पास ये एक्सट्रीम पॉइंट्स पे इधर और इधर, क्योंकि मुझे पता है यहाँ वेलोसिटी मैक्सिमम होती है, यहाँ पे मेरी काइनेटिक एनर्जी होती है मैक्सिमम, ठीक है ना, वो हो जाएगी हाफ के, सॉरी काइनेटिक एनर्जी हो जाती है जीरो, सॉरी सॉरी यहाँ यहाँ वेलोसिटी जीरो होती है, सॉरी यहाँ पे वेलोसिटी जीरो होती है एक्सट्रीम पोजीशन पे, एक्सेलरेशन मैक्सिमम होता है, तो यहाँ पे काइनेटिक एनर्जी हो जाएगी मिनिमम, ठीक है, काइनेटिक एनर्जी हो जाएगी मिनिमम यानी कि जीरो। काइनेटिक एनर्जी होगी नहीं ना, रुक जाता है ना यहाँ के, यहाँ भी काइनेटिक एनर्जी मिनिमम क्योंकि स्पीड जीरो थी तो काइनेटिक एनर्जी भी जीरो हो जाएगी, क्योंकि यहाँ पे स्पीड जीरो थी, यहाँ पे आपकी काइनेटिक एनर्जी भी कैसी हो जाएगी, जीरो हो जाएगी। यहाँ पे आपको कोई काइनेटिक एनर्जी नहीं मिलने वाली, ठीक है ना, कोई भी काइनेटिक एनर्जी यहाँ पे आपको नहीं मिलेगी। पोटेंशियल एनर्जी की अगर हम बात करें तो यहाँ पे पोटेंशियल एनर्जी हो जाएगी हाफ के ए स्क्वायर, ठीक है ना। यहाँ पे भी पोटेंशियल एनर्जी की बात करें तो हाफ के ए स्क्वायर यानी कि पोटेंशियल एनर्जी यहाँ पे कैसी होगी, मैक्सिमम, ठीक है। यहाँ पे भी पोटेंशियल एनर्जी कैसी है मेरी, मैक्सिमम है। तो यानी कि यहाँ सारी एनर्जी स्प्रिंग की जितनी भी एनर्जी है पोटेंशियल में जाके स्टोर हो जाती है। तो एक्सट्रीम पॉइंट पे स्प्रिंग की सारी energy, total mechanical energy potential में ही होती है। और जब वो मीन पोजीशन पे आता है तो काइनेटिक एनर्जी मैक्सिमम हो जाती है और वो कितनी हो जाती है, हाफ के और ए स्क्वायर। यही तो हमने देखा था ना, मैक्सिमम काइनेटिक एनर्जी है, है ना। और अगर हम यहाँ देखें ध्यान से, इसकी पोटेंशियल एनर्जी यहाँ पे क्या हो जाती है, जीरो हो जाती है। तो यानी कि स्प्रिंग मास सिस्टम में आपके पास यहाँ पे maximum kinetic energy, maximum speed. आप आगे जाओगे स्पीड घटेगा घटेगा, पोटेंशियल एनर्जी बढ़ेगा, आगे जाओगे स्पीड घटेगा, काइनेटिक एनर्जी घटेगा, पोटेंशियल एनर्जी बढ़ेगा। यहाँ जाने पे kinetic energy zero, potential energy maximum. यहाँ पे कोई काइनेटिक एनर्जी नहीं है, सिर्फ पोटेंशियल एनर्जी है। पीछे जाओगे पोटेंशियल एनर्जी घटेगा, काइनेटिक बढ़ेगा, यहाँ पे फिर kinetic energy maximum, potential energy zero, पीछे जाओगे पीछे जाओगे फिर काइनेटिक एनर्जी जीरो और पोटेंशियल एनर्जी मैक्सिमम। यानी कि एनर्जी का भी ऑसिलेशन हो रहा है, energy sine square cos square की टर्म में ऑसिलेट कर रही है। तो यहाँ पे इस तरीके का माहौल है। और हम जानते हैं यहाँ पे एक्सेलरेशन जीरो होता है, यहाँ पे एक्सेलरेशन ओमेगा स्क्वायर ए होता है, नेगेटिव लिखते हैं क्योंकि लेफ्ट साइड होता है, यहाँ पे एक्सेलरेशन ओमेगा स्क्वायर ए होता है राइट साइड।
ठीक है ना? तो ये हो रहा है, यहाँ पे जो कर्व है हमें यही सिखाने की कोशिश कर रहा है कि यहाँ पे हमारी जो टोटल एनर्जी है वो ऑसिलेट हो रही है, कभी काइनेटिक में जा रही है, कभी पोटेंशियल में, कभी काइनेटिक में, कभी पोटेंशियल में। एक्सट्रीम पोजीशन पे सिर्फ पोटेंशियल मैक्सिमम और मीन पोजीशन पे काइनेटिक एनर्जी। और ये ग्राफ बहुत इंपॉर्टेंट है भाई, ग्राफ को बहुत ध्यान से देखना, ग्राफ काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है आपके लिए। यहाँ पे बस ये याद रखना, हमने x को a sin omega t माना था, v को a cos। उल्टा भी हो सकता है बेटे, ऐसा नहीं है कि ऐसा नहीं है, ये नहीं उल्टा नहीं हो सकता। यहाँ पे ये भी हो सकता है, यहाँ पे x आपको cos में दे दे और फिर हमारा v sin में आ जाए, ऐसा भी हो सकता है। वेलोसिटी साइन की टर्म्स में आ सकती है, ऐसा भी हो सकता है। फिर जो आपने येलो वाला ग्राफ बनाया है वो ग्रीन की जगह, जो ग्रीन वाला है वो येलो की तरफ हो सकता है। जनरल इक्वेशन ये भी हो सकती है ए कॉस ओमेगा टी, हो सकता है वो पहले एक्सट्रीम पॉइंट पे हो, ये भी तो पोजीशन है, ये भी तो पॉसिबिलिटी है, है ना। जब आपने मोशन देखा हो इस हिसाब से मैंने फाई को जीरो माना है, मैंने मीन पोजीशन से स्टार्ट किया, हो सकता है वो एक्सट्रीम पोजीशन से मोशन स्टार्ट करे तो उल्टा हो जाएगा, ठीक है। पर ये ग्राफ आप लोगों को याद रखना है, ये एनर्जी इन एसएचएम के लिए आप इसको याद रख सकते हो। अभी ये जो ग्राफ बनाया है ये हमने टाइम के रिस्पेक्ट में बनाया है, ठीक है ना। यहाँ पे हमने वेरिएशन विद टाइम पढ़ा है, दोनों एनर्जी का वेरिएशन तो पढ़ा है, पर वेरिएशन किसके साथ पढ़ा है, टाइम के साथ। पोजीशन के साथ भी आपको याद रखना है, ठीक है। अगर आपको ये समझ में आता है तो आप यही एनर्जी को पोजीशन के साथ भी पढ़ सकते हो, एनर्जी विद पोजीशन, ठीक है ना। आप पोजीशन के साथ भी इसको देख सकते हो, एनर्जी का कंपैरिजन कर रहे हैं पोजीशन के साथ, ठीक है। ये कैसे करेंगे, अगर हम ध्यान से देखें, हम लोगों ने पढ़ा था यहाँ पे पोटेंशियल एनर्जी, पोटेंशियल एनर्जी का फॉर्मूला सिंपली हम देख सकते हैं हाफ के एक्स स्क्वायर है, ठीक है ना। तो ऑब्वियसली यहाँ पे potential energy is proportional to x square. क्या ये पैराबोला नहीं होगा? सोचो, ये तो पैराबोलिक ग्राफ हो गया ना। अरे हाँ, ये तो पैराबोला ग्राफ हो गया पोजीशन के साथ। और अगर आप काइनेटिक एनर्जी की बात करते हो तो काइनेटिक एनर्जी को आप सिंपली लिख सकते हो टोटल एनर्जी, है ना, टोटल मैकेनिकल एनर्जी, जो भी आपकी टोटल मैकेनिकल एनर्जी थी माइनस पोटेंशियल एनर्जी, ऐसे भी तो लिख सकते हो, क्योंकि total energy kinetic plus potential है। तो काइनेटिक एनर्जी के लिए आप लिख सकते हो टोटल आपको एनर्जी पता है हाफ के ए स्क्वायर है, है ना। और अगर हम ध्यान से देखें हमारी पोटेंशियल एनर्जी की अगर हम बात करें, टोटल एनर्जी ये हमने देखा था ना पीछे हाफ के ए स्क्वायर थी, पोटेंशियल एनर्जी को आप यहाँ से हाफ के एक्स स्क्वायर लिख सकते हो। तो ये भी अगर आप ध्यान से देखोगे काइनेटिक एनर्जी ये तो कांस्टेंट है, माइनस एक्स स्क्वायर पे डिपेंड कर रही है, यानी कि ये भी पैराबोला है बट इन्वर्टेड। यहाँ पे मेरा पैराबोला बनेगा हैप्पी पैराबोला। हैप्पी पैराबोला क्यों बनेगा? क्योंकि x का कोफिशिएंट पॉजिटिव है, यहाँ पे एक्स स्क्वायर का कोफिशिएंट नेगेटिव है प्लस शिफ्टिंग है, तो यहाँ पे मेरा सैड पैराबोला बनेगा, यहाँ पे मेरा सैड पैराबोला बनेगा, यानी कि ये ग्राफ भी पैराबोला है बट सैड है, ठीक है ना, क्योंकि पहले कुछ नंबर है और सैड पैराबोला है, बट सैड पैराबोला ऊपर की तरफ लिफ्ट करेगा इतना, यानी कि अगर हम ध्यान से देखें ये ग्राफ हम पोजीशन के साथ अगर बना रहे हैं यानी कि अगर हम एनर्जी वर्सेस पोजीशन पे, ठीक है ना, थोड़ा सा और अच्छे से बनाते हैं इसको, मतलब ये चर्चा अगर हम एनर्जी और पोजीशन के लिए कर रहे हैं, मैं वाई एक्सिस पे रख रहा हूँ यहाँ पे एनर्जी और एक्स एक्सिस पे रख रहा हूँ पोजीशन। आप ज्यादा से ज्यादा ए पे जा सकते हो और पीछे माइनस ए, तो प्लस ए और माइनस ए के बीच में ही ये ग्राफ बनेगा। और अगर हम सबसे पहले पोटेंशियल एनर्जी बनाएँ उसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है। पोटेंशियल एनर्जी के लिए हम पिंक कलर से बना देते हैं, मान लेते हैं ग्राफ, तो हमें पता है पैराबोला का ग्राफ हैप्पी पैराबोला टाइप बनेगा, वो ऐसा बनेगा, ठीक है ना। और हमें पता है इसकी जो मैक्सिमम वैल्यू है वो जाएगी हाफ के ए स्क्वायर, ये इसकी मैक्सिमम वैल्यू जा रही है। अब आपको लगेगा कि सर ये सैड पैराबोला बनना चाहिए, नीचे बनना चाहिए, है ना। आपको लग रहा है ये सर नीचे की तरफ बनना चाहिए sad parabola, but sad parabola नीचे की तरफ बनता अगर ये टर्म नहीं होती तो ये टर्म उस पैराबोला को ऊपर की तरफ ले जाएगी, यानी कि जो सैड पैराबोला आपका नीचे बनना चाहिए था बनेगा ऐसे ही, सैड ही बनेगा, बट ऊपर शिफ्ट हो जाएगा हाफ के ए स्क्वायर से। यानी कि जो आपका सैड पैराबोला बनेगा वो कैसा बनेगा काइनेटिक एनर्जी का, अगर हम काइनेटिक एनर्जी को दिखाएँ वो सैड पैराबोला बनेगा पर यहाँ से स्टार्ट होगा, यानी कि वो यहाँ से स्टार्ट होगा, जीरो से नहीं, ठीक है ना। तो ये ग्राफ बनेगा हमारा, तो यहाँ पे ये ग्राफ हमारा क्या बन जाएगा पोटेंशियल एनर्जी का, और टोटल एनर्जी वो तो कांस्टेंट है, है ना, टोटल एनर्जी तो कांस्टेंट है। तो टोटल एनर्जी अगर हम ध्यान से देखेंगे वो ये होगी, ब्लू कलर से मैं दिखा रहा हूं, ये मेरी टोटल एनर्जी है। काइनेटिक एनर्जी पिंक से, पोटेंशियल एनर्जी येलो से, टोटल एनर्जी मैंने यहाँ ब्लू से रिप्रेजेंट करी है। तो ये हम लोगों को क्या मिल गया, this is a curve with respect to position. ये पोजीशन के साथ वेरिएशन, पहले जो मैंने वेरिएशन दिखाया था वो टाइम के साथ दिखाया था, अब जो वेरिएशन दिखाया है वो पोजीशन के साथ दिखाया है। तो दोनों ग्राफ में फर्क आप देख रहे हो। यहाँ पे मेरा ट्रिग्नोमेट्रिक कर्व था, अगर हम देखें साइन स्क्वायर कोस स्क्वायर वाला ग्राफ था, ठीक है ना, यहाँ साइन स्क्वायर कॉस स्क्वायर वाला ग्राफ था, बट यहाँ पे ग्राफ मेरा पैराबोला बना है। यहाँ पे जो मेरा ग्राफ बना है वो पैराबोला बना है, ठीक है ना, साइन स्क्वायर कॉस स्क्वायर वाला ग्राफ नहीं है, पैराबोला ग्राफ है। अगर पोजीशन के साथ ग्राफ बना रहे हैं तो फर्क है, टाइम के साथ वो कैसे डिपेंड करता है, पोजीशन के साथ कैसे करता है, दोनों में थोड़ा सा फर्क है, इसको समझना जरूरी है, ठीक है। ये आप देख सकते हो आराम से। यहाँ पे अब एक क्वेश्चन पूछा गया आपसे, एक आसान सा सवाल है, इसको देख सकते हैं। The ratio of kinetic energy of a particle at mean position to which when the distance is one third of amplitude. यानी कि यहाँ पे हम लोगों को क्या कह रहा है, काइनेटिक एनर्जी का हमें रेशियो निकालना है, है ना। एक बार जब वो मीन पोजीशन पे और दोबारा जब वो कहाँ हो, वन थर्ड ऑफ एम्पलीट्यूड। इसको कैसे करें, तो मीन पोजीशन पे काइनेटिक एनर्जी क्या होगी, आप इनिशियली देखो, the ratio of kinetic energy at mean position. Mean position पे काइनेटिक एनर्जी कितनी होती है, हाफ के ए स्क्वायर। मैं के वन लिख देता हूं इसको, ये मीन पोजीशन पे इसकी काइनेटिक एनर्जी है, ये तो हम जानते हैं। मीन पोजीशन पे काइनेटिक एनर्जी मैक्सिमम होती है और एक्सट्रीम पे पोटें-, मीन पोजीशन पे हमारी काइनेटिक एनर्जी मैक्सिमम होती है और, अ, एक्सट्रीम पे पोटेंशियल, ठीक है, होती इतनी है। अब वो बोल रहा है एक जगह तो ये हो गया, दूसरी काइनेटिक एनर्जी हमें कहाँ निकालनी है इस पार्टिकल की, जब वो कहाँ हो, किस एम्पलीट्यूड पे हो, वन थर्ड पे। अच्छा, यहाँ पे पोटेंशियल एनर्जी निकालो, एक काम करो, At x is equals to a by three one third of amplitude क्या मैं यही मान सकता हूँ? वन थर्ड ऑफ़ एम्पलीट्यूड पहले आप यहाँ पोटेंशियल एनर्जी निकाल लो। तो पोटेंशियल एनर्जी तो इजी होती है ना, पोटेंशियल एनर्जी का फॉर्मूला होता है हाफ़ के एक्स स्क्वायर, यानी कि यहाँ पे पोटेंशियल एनर्जी हो जाएगी हाफ़ के ए बाई थ्री का स्क्वायर, यानी कि हाफ़ के और यहाँ से आ जाएगा ए स्क्वायर बाय नाइन। अरे समझ में? तो अगर आप यहाँ पे काइनेटिक एनर्जी निकालना चाहते हो तो ये हो जाएगी total energy minus potential energy, ऐसे भी तो कर सकते हो, है ना? तो टोटल एनर्जी तो हमें पता ही है हाफ़ के ए स्क्वायर होती है, इसमें से क्या माइनस कर देंगे, half K A square by nine, potential energy को माइनस कर देंगे, हाफ़ के ए स्क्वायर कॉमन आ जाएगा, हाफ़ के ए स्क्वायर कॉमन आ जाएगा, बचेगा one minus one by nine यानी कि एट बाई नाइन, तो eight by nine times half K A square, आप ऐसे लिख सकते हो, ठीक है ना। देखो मैं कैलकुलेशन को थोड़ा सिंपल बनाने की कोशिश कर रहा हूँ, मैंने यहाँ नाइन को टू से मल्टीप्लाई क्यों नहीं किया, क्योंकि मुझे पता है मैं यहाँ से सब्ट्रैक्ट करूंगा तो हाफ के ए स्क्वायर आराम से कॉमन आ जाएगा। One minus one by nine, LCM आया नाइन, ऊपर आ गया नाइन माइनस वन यानी कि एट, तो eight by nine half K A square. अब आपको रेशियो लेना है, अब आप रेशियो आराम से निकाल सकते हो, ठीक है ना। अब आपको रेशियो निकालना है, आप रेशियो आराम से निकाल सकते हो, यानी कि जो पहले काइनेटिक एनर्जी थी divided by final kinetic energy वो कितनी हो जाएगी, पहले थी मेरी हाफ के ए स्क्वायर और बाद में कितनी है eight by nine times half K A square. तो यहां से half K A square half K A square cut जाएगा और ये आ जाएगा nine by eight. Half K A square half K A square cut जाएगा और ये आ जाएगा नाइन बाई एट। समझ में आ गया अच्छी तरीके से, क्लियर है? तो यहां से आ जाएगा नाइन बाई एट यानी कि ये फोर्थ ऑप्शन, ठीक है। सो आज हम लेक्चर में यहीं तक रखते हैं। क्या हमने चीजें पढ़ी हैं एक बार इस पर डिस्कशन करते हैं। हम लोगों ने शुरुआत से क्या-क्या पढ़ा, आज के दिन में हमने काफी चीजें कवर की हैं। सबसे पहले स्प्रिंग मास सिस्टम पे जाते हैं, इसका जनरल सॉल्यूशन दोबारा से देखा हम लोगों ने, है ना। एक बार फिर से नजर मारी, हम साइन में भी लिख सकते हैं, कॉस में भी। साइन में लिखेंगे तो अलग फाई आएगा, कॉस में लिखेंगे तो फाई की वैल्यू बदल जाएगी, पर हम किसी में भी लिख सकते हैं। साइन कॉस भाई भाई होते हैं, बस थोड़ा सा डिफरेंस होता है फेज का, ठीक है। इसके बाद अगर हम चर्चा करें, यहाँ पे हमारे पास कुछ क्वेश्चंस थे, हमने कुछ क्वेश्चन सॉल्व करे जो भी हमने पढ़ा था जनरल इक्वेशन से रिलेटेड। इनिशियल फेज को मैंने समझाया, इनिशियल फेज हमें बताता है कि t is equal to zero पे पार्टिकल कहाँ लोकेटेड है। अगर आप मोशन ऑब्जर्व कर रहे हो और पार्टिकल आपको यहाँ दिखे और आगे जाता हुआ दिखे तो आप कह सकते हो इस केस में आपका जो इनिशियल फेज है वो जीरो हो जाएगा। अगर आपको पार्टिकल यहाँ नजर आए, है ना, t is equals to zero पे पार्टिकल आपको कहाँ नजर आए, एक्सट्रीम पोजीशन पे नजर आए, यानी कि t is equals to zero पे अगर आपको पार्टिकल यहाँ दिख रहा है और पीछे जा रहा है तो मेरा फाई की वैल्यू 90 डिग्री आ गई थी, यानी कि अलग अलग लोकेशन पे फेज अलग आएगा। इसको हम नेक्स्ट क्लास में भी डिस्कस करेंगे, क्या एक और तरीका है, किस तरीके से हम फेज को आराम से निकाल सकते हैं, इनिशियल फेज, ऐसे क्वेश्चन भी आ सकते हैं, इसको भी देखेंगे हम, बट और अलग मेथड से देखेंगे। इसके बाद हम लोगों ने क्या डिस्कस किया था, एक्सेलरेशन पोजीशन रिलेशन, इसका ग्राफ देखा था।
Plus velocity position relation, ये बहुत क्रूशल रिलेशन है जो मैंने कहा था, ये याद रखना है अपने को। इसके बाद अगर हम ध्यान से देखें, हम लोगों ने डिस्कशन किया था यहाँ पे, इस पे हमने डिस्कशन किया था, किसके बाद डिस्कशन किया था हमने, एक ग्राफ पे, वेलोसिटी पोजीशन का जो ग्राफ है, पैरा सॉरी एलिप्स आता है, इस ग्राफ पे डिस्कशन किया था, ठीक है ना। एनर्जी डिस्कस की थी, एनर्जी का वेरिएशन टाइम के साथ, एनर्जी का वेरिएशन पोजीशन के साथ, ये हम लोगों ने डिस्कशन किया है, बहुत इंपॉर्टेंट है, हम इसको अच्छे से याद रखें जो भी मैंने आज पढ़ाया है, ठीक है ना। ओके, सो जाने से पहले एक इंपॉर्टेंट बात, ठीक है, जनवरी 17 जो कि तारीख है, आज आप ये सेशन अटेंड कर रहे होंगे, तो आप लोगों को याद रखना है आज किसका बर्थडे है, आज बेंजामिन फ्रैंकलिन, ठीक है ना, बहुत बड़ा नाम है, ठीक है, इतना बड़ा नाम है, आप इनको डॉलर्स पे देखते हैं, देखा होगा आपने डॉलर्स पे एक फोटो लगी होती है बेंजामिन फ्रैंकलिन। इनका भी अलग ही कंट्रीब्यूशन था फिजिक्स के वर्ल्ड में, फिजिक्स की दुनिया में, और इनसे मैं बहुत मोटिवेट रहा हूँ। मतलब इनकी अगर आप लाइफ के बारे में जानेंगे आपको भी काफ़ी मोटिवेशन मिलेगा, इनका कंट्रीब्यूशन कम नहीं है और इनका जो दृढ़ निश्चय है ना वो हमें बहुत कुछ सिखाता है। शायद ही लोग ज़्यादा इनके बारे में जानते होंगे क्योंकि इनके बारे में ज़्यादा डिस्कशन नहीं करते हैं, बट हाँ नोट पे ज़रूर इनकी फ़ोटो लगा दी है तो हम लोगों को बस यहीं से दिख जाते हैं ये। बट मैं थोड़ा सा इनके बारे में बताना चाहूँगा आप लोगों को, इनकी कहानी सुन के कुछ मोटिवेशन तो ज़रूर मिलेगा, ठीक है। सो भाई बात तब की है जब बेंजामिन फ्रैंकलिन अपने टाउन में रहते थे और अंधविश्वास से भरी हुई दुनिया थी। उस टाइम पे लोग बहुत अंधविश्वास में डूबे होते थे। क्या होता था, जब बादल गरजते थे, बिजली आंधी चलती थी, तो क्या होता था, उनके टाउन में एक चर्च था, बहुत ऊंची बिल्डिंग थी चर्च की और बहुत ऊपर एक क्रॉस लगा हुआ था, मेटल का क्रॉस लगा हुआ था वहां पे। तो होता क्या था, जब बहुत आंधी तूफान आता था, बिजली बादल बिजली गड़कती थी, तो बिजली जाके सीधा उस चर्च की छत पे गिर जाती थी और लोग डर जाते थे। लोगों को लगता था भगवान का कहर बरस रहा है, हमसे कुछ गलती हो गई, और वो प्रेयर स्टार्ट कर देते थे और पूरे दिन खाना नहीं खाते थे, बहुत उपवास रखते थे। उनको डर लगता था कि शायद हमने कुछ बहुत बड़ा अपराध किया है जो भगवान हमसे नाराज है। तो ये अंधविश्वास था। उस समय पे बेंजामिन फ्रैंकलिन ने लोगों को समझाना शुरू किया कि ये कोई अंधविश्वास वाली बात नहीं है, यहाँ पे आप अपना बिलीफ मत तोड़ो, ऐसा कुछ हम गलत नहीं कर रहे हैं, ये कुदरत का नियम है, ये कुदरत का कुछ खेल है, ये कुदरत का कुछ नियम है जो भगवान ने तय किया है, इसका और कुछ मतलब मत निकालो, ठीक है ना, अंधविश्वास में मत जाओ, ये कुछ साइंस है, ठीक है ना, इसको डरो मत, ये होता है, ये एक सिंपल लॉजिक है। तो लोग उन्होंने उनकी बातें नहीं मानी। तो बेंजामिन फ्रैंकलिन ने उस टाइम रिक्वेस्ट की, जो भी वहां चर्च से उनके पादरी से रिक्वेस्ट की कि प्लीज मुझे चर्च की छत पे जाने दिया जाए, मैं कुछ करके एक्सपेरिमेंट करके देखना चाहता हूं और पता लगाना चाहता हूं ये एग्जैक्टली क्या हुआ। पर उस टाइम अंधविश्वास बहुत था, लोगों ने उनको यहाँ जाने नहीं दिया। उन्होंने कहा कि भैया हम आपको नहीं जाने देंगे, वहां आप हमारे विश्वास के साथ खिलवाड़ कर रहे हो, हमारा भगवान हमसे नाराज हो जाएगा। तो इतने अंधविश्वास में डूबे लोगों ने उनकी बात नहीं मानी। हालांकि उनको यहाँ तक कह दिया गया इनको जेल में डाल दो, इन्होंने इतनी गलत बात करी है, ये क्यों छत की छत पे क्यों जाना चाहते हैं, ऐसे नहीं किसी को अलाउड किया जाना चाहिए, ये कुछ छेड़छाड़ करेंगे कुदरत के साथ, नहीं। तो इतना ज़्यादा उनको ह्यूमिलेट किया गया। और मैं आपको बता दूं, बेंजामिन फ्रैंकलिन कोई खास पढ़े लिखे नहीं थे। मुझे जितना हम लोग जानते हैं हिस्ट्री से, उन्होंने दो या तीन साल ही स्कूलिंग की है, कोई खास स्कूलिंग नहीं की, बट उनका दिमाग एक्सपेरिमेंट्स की तरफ इतना चलता था कि वो अपने आप को रोक नहीं पा रहे थे और वो इस अंधविश्वास से लड़ना चाहते थे। इतना मना करने के बाद भी, इतना ह्यूमिलेट होने के बाद भी उन्होंने अपनी जिद नहीं छोड़ी। उनको था कि मुझे किसी तरीके से छत पे चढ़ना ही है और पता लगाना ही है। उनके दिमाग में ऑलरेडी ये ख्याल आ गए थे, उनको समझ में आ गया था, क्योंकि उन दिनों पे ये जो चार्जेस वगैरह है ना, उसके बारे में नॉलेज नहीं थी, बट हाँ उसके बारे में डिस्कवरीज चल रही थी। लोगों को पता था बलून को सिर पे ऐसे जब हम गुब्बारे को रब करते हैं या कपड़े को रोड से रब करते हैं तो वो आपस में कुछ चिंगारियां सी बनाते हैं। तो उनके दिमाग भी चलता था कि हाँ यहाँ भी कुछ ऐसा ही फैक्ट है, यहाँ भी कुछ ऐसा ही हो रहा है। उनको ये समझ में आ रहा था, बट वो कैसे मनाएं, सबको कैसे प्रूफ करें, कैसे लड़ें दुनिया से, देखते हैं जरा। ठीक है, अब उनके दिमाग में आया मुझे छत पे तो चढ़ना ही पड़ेगा, मुझे कोई ऊंचाई वाली जगह पे तो जाना ही पड़ेगा अपने आप को सही प्रूफ करने के लिए। क्या कर सकते हैं, आप जानते हैं उन्होंने क्या किया, उन्होंने एक पतंग बनाई। ठीक है, उन्होंने एक बहुत ही बढ़िया सी पतंग बनाई। ठीक है, अब ये पतंग उन्होंने उड़ाई बारिश के मौसम में। आपको पता है बारिश के मौसम में कागज की पतंग तो उड़ेगी नहीं, तो उन्होंने ये पतंग को कागज का ना बना के सिल्क के कपड़े का बनाया, है ना, काफी बड़ी सी पतंग बनाई जिसपे कॉपर की ऊपर वायर, जो उसमें जो तारे लगी होती हैं वो कॉपर की लगाई थी, मेटल की वायर लगाई थी वहां पे, और उसका थ्रेड उन्होंने जूट से बनाया था जो बारिश में गीला हो गया, है ना। और उसके साथ उन्होंने क्या किया था, एक चाबी बांध दी थी। ये सब जानते होंगे, सुना होगा इसके बारे में। उन्होंने एक चाबी बांधी और उस पतंग को उड़ा दिया हवा में। हुआ क्या, जब वो आसमान में काफी ऊंची पतंग उड़ी, क्योंकि अब वो खुद तो ऊंचाई पे जा नहीं सकते थे, उन्होंने कहा पतंग तो ऊंचाई पे जा सकती है ना, ठीक है ना, तो उन्होंने कहा मैं नहीं जा सकता ऊंचाई पे, मुझे नहीं जाने दिया जाएगा, तो मेरी पतंग तो जाएगी। उन्होंने इस पतंग को उतनी ऊंचाई तक ले गए और उस पतंग को उड़ाया, ठीक है ना। तो आधा रास्ता उन्होंने जूट के धागे से बांधा और बाकी उन्होंने दूसरा कोई मटेरियल लिया जो कंडक्टिंग नहीं था, है ना, और उससे बांधा ताकि उनको करंट ना लगे, ठीक है। और खुद वो एक छज्जे के नीचे खड़े होकर इस पतंग को उड़ाने लगे ताकि उनके ऊपर बिजली ना गिरे। बहुत ही ज्यादा डेंजरस एक्सपेरिमेंट है, इसको कभी ट्राई नहीं करना चाहिए, ठीक है। ये बहुत ही जान का जोखिम लिया था इन्होंने। उनको पता था कि अगर ये बिजली गिरी और मेरे ऊपर गिर गई, बचूंगा नहीं मैं। और ऐसे काफी साइंटिस्ट रहे हैं जिन्होंने एक्सपेरिमेंट और किया था, और एक दो साइंटिस्ट हैं रशिया के, I guess एक साइंटिस्ट है जो बचे नहीं है इस एक्सपेरिमेंट के बाद। तो यानी कि इन्होंने भी अपने जान का बहुत बड़ा रिस्क लिया था इस एक्सपेरिमेंट में। इन्होंने इस पतंग को हवा में उड़ाया और वापस जब पतंग नीचे उतारी और चाबी को जैसे ही उन्होंने छूने की कोशिश की, उनको एकदम से स्पार्क लगा, तो वो बहुत खुश हुए, ठीक है ना। आज आजकल हमें झटके लगते हैं तो हम खुश नहीं होते, बट उस झटके से वो बहुत खुश हुए क्योंकि वो जो प्रूफ करना चाहते हैं वो हो गया। उन्हें समझ में आया जब ये चाबी हवा में गई तो आसमान से कुछ बिजली थी, स्टैटिक इलेक्ट्रिसिटी थी, वो चाबी के ऊपर आ गई थी। जब उन्होंने उसको छूने की कोशिश की तो उनको एकदम से स्पार्क लगा। उन्होंने फिर दुनिया को दिखाया कि भैया ये भी सिर्फ एक एनर्जी ही है, ये कुदरत का कोई कहर नहीं है, ये भगवान का कोई कहर नहीं है, ये सिर्फ एक फॉर्म ऑफ एनर्जी है। बाद में काफी सालों बाद उस एनर्जी को यूटिलाइज करना स्टार्ट किया लोगों ने। यानी कि इन, इन्होंने कोई ऐसा नहीं है कि इलेक्ट्रिसिटी बना दी, इन्होंने एक नियम सिखाया, इन्होंने चार्ज के बारे में लोगों को समझाया कि यहाँ से इलेक्ट्रिसिटी डेवलप की जा सकती है। तो इनका जो कंट्रीब्यूशन है उनका ये है कि ये एक फॉर्म ऑफ एनर्जी है जिसको आप, अगर आप सही तरीके से इस्तेमाल करो तो हम इसको डेली लाइफ में यूज भी कर सकते हैं। तो ये इनका कंट्रीब्यूशन था। तभी आप देखते हो नोट पे इनके चेहरे को देखते हो, एक हंसता हुआ चेहरा आपको नजर आता है यहाँ पे, हंसता हुआ तो नहीं है बट ठीक है, एक चेहरा आप लोगों को यहाँ नजर आता है। तो ये इनकी पूरी स्टोरी है। तो आप इस स्टोरी में एक चीज समझोगे कि उनका कंट्रीब्यूशन जो है ना बहुत इंपॉर्टेंट है। तो इन्होंने ही एनर्जी का एक फॉर्म और हमें समझाया जिसका आज हम यूज कर रहे हैं। बिना इलेक्ट्रिसिटी के आप जीवन सोच भी नहीं सकते। पाँच मिनट भी लाइट चली जाती है ना तो मुश्किल हो जाती है। इलेक्ट्रिसिटी की वजह से ही आप मुझे देख पा रहे हो, यही माध्यम है कि हम एक दूसरे से कम्युनिकेट कर पा रहे हैं, ऑनलाइन क्लासेस पॉसिबल हो पा रही है। तो बहुत बड़ा कंट्रीब्यूशन इनका रहा है और इनका जन्मदिन आप लोग अच्छे से सेलिब्रेट कर सकते हैं, जस्ट thanks कह के। Okay, so yes, Benjamin Franklin. और इन्होंने इन, इनसे सीखने को और भी बहुत कुछ मिलता है। इन्होंने जितनी गलतियां करी ना, आपको लगता है एक ही बार में एक्सपेरिमेंट किया, नहीं, काफी अटेम्प्ट दिए इन्होंने। और ये कभी भी ना निराश नहीं होते थे। जैसे हम लोग एग्जाम देते हैं निराश हताश हो जाते हैं, ये नहीं होते थे। तो आप इनकी लैंग्वेज देख सकते हो, आप इनके वर्ड्स देख सकते हो। इनका कंट्रीब्यूशन सिर्फ फिजिक्स में नहीं है, ये बहुत अच्छे पोइट्री भी करते थे, एक राइटर भी थे, एक लेखक भी थे, इसके साथ साथ ये पॉलिटिशियन भी थे। बहुत ज्यादा फील्ड में ये फैले हुए थे, हर तरीके से कंट्रीब्यूशन था। इनका कहना था I didn't fail the test, I just found hundred ways to do it wrong. मतलब मैंने कोई टेस्ट गलत किया तो मतलब मैंने कोई मिस्टेक नहीं करी, एक्चुअली मैंने ये जाना कैसे सौ नई तरीके मैंने देख लिए कि क्या गलतियां मैं कर सकता हूँ। यानी कि यहाँ पे भी वो पॉजिटिविटी लेके आते थे। मतलब उनका सीधा मानना था मैं फेल नहीं हुआ। हम लोग हताश होते हैं ना, फेल होते हैं, कहते हैं फेल नहीं हुआ, मैंने बस इतना पा लिया, मुझे इतना समझ में आ गया कि मैं क्या क्या गलतियां और कर सकता हूं, मुझे नए गलत तरीके मिल गए, <laughs> ठीक है ना। तो यहाँ पे उनका कॉन्फिडेंस नजर आता है, यहाँ पे नजर आता है कि इन इंसान के अंदर कितनी पॉजिटिविटी भरी हुई थी। तो हम लोग भी अपनी जिंदगी में ये पॉजिटिविटी को अपनाएं और इनकी तरह आगे बढ़ते रहें। सिर्फ मैं आप लोगों को ये मैसेज देना चाहता हूं और आप लोगों को बोलना चाहता हूं, होमवर्क एज अ होमवर्क आप डीपीपी वन कर सकते हैं, डीपीपी वन जरूर अटेम्प्ट करना आप एज अ होमवर्क, और मॉड्यूल की एक्सरसाइज वन को आप देख सकते हैं अगर आपके पास मॉड्यूल अवेलेबल है, ये आपको मिल जाएंगे, ठीक है। And I will say thank you so much for attending the session, और अच्छे से पढ़ते रहें, आगे बढ़ते रहें। Take care, bye bye, see you soon, bye bye.